हाँ भाई, तो Jai Hind एवरीवन, मेरा नाम है अरुण सिंह तंवर यानी कि Defense Ustaad। और अब जैसा कि मैंने पहले कहा था, मार्च 2024 के Current Affairs को कवर करने के बाद कि अब हम Current Affairs दूसरे तरीके से कवर करने जाएंगे, वो होगा हमारा वीकली, है ना। हम हर हफ्ते के हिसाब से Current Affairs cover करेंगे। जैसे कि इस वीडियो में हम 1 से लेकर 7 April तक के Current Affairs cover करेंगे, ठीक है। सारे वीक्स के Current Affairs cover करने के बाद हमारा जो focus रहेगा वो एक monthly current affairs पर भी होगा, ठीक है। यानी कि उसमें हम monthly current affairs भी जो है वो भी कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो यानी कि 4 हफ्तों के Current Affairs के बाद monthly current affairs का भी एक वीडियो आएगा, उससे monthly current affairs पे आपका जो लोड है वो थोड़ा कम हो जाएगा और आप इनको थोड़ा फ्रैक्शनल तरीके से हर वीक के हिसाब से पढ़ पाएंगे, ठीक है। इसमें मैंने कैटेगराइज नहीं किया है, डायरेक्टली अराउंड 70 टू 75 Current Affairs है जो कि इस वीक के इंपॉर्टेंट Current Affairs है, उनको हम बारी बारी से कवर करेंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है कि, आ, Current Affairs जो है उन पर focus बहुत ज़्यादा दिया जाए, क्योंकि रिसेंट मंथ्स के Current Affairs पे यूपीएससी बहुत ज़्यादा focus करता है। हालांकि 10-12 महीने के तो पूछे ही जाते हैं। जैसे कि अगर हम CDS 1 2024 की बात करें जो कि आपका April में हुआ था, तो April वाले CDS के लिए जनवरी, फरवरी और मार्च के Current Affairs काफ़ी ज़्यादा पूछे गए, ठीक है। उसी प्रकार अगर हमारा सितंबर में होने जा रहा है CDS, तो उसके लिए आप समझ लीजिए कि भाई April ऑनवर्ड्स, April, मई, जून, जुलाई, अगस्त जो है इनके Current Affairs बहुत ज़्यादा ज़रूरी होंगे, तो भाई focus रखिएगा, ठीक है। शीट्स आप लोगों को तकरीबन मई के लास्ट वीक तक, आ, मिल ही चुकी हैं, ठीक है। जून, जुलाई और अगस्त के बचे हुए हैं, तो हम धीरे धीरे कवर कर रहे हैं, वो भी हम एग्जाम से पहले कवर कर लेंगे, ठीक है। मल्टीपल रिविजन इन सारे शीट्स के आप लोगों को लगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला Current Affairs आ जाता है, Ministry of Home Affairs extends the validity of Foreign Contribution Act registration of NGOs, ठीक है। तो भाई जितने भी FCRA registered NGOs हैं जिनके रिन्यूअल एप्लीकेशंस अभी अंडर कंसिडरेशन थे और जिनकी वैलिडिटी 30 जून से पहले एक्सटेंड, सॉरी 30 जून से पहले एक्सपायर होने वाली थी, उनकी वैलिडिटी बढ़ा दी गई है, ठीक है। अब अगर हम की प्रोविजंस की बात करते हैं, जैसे भाई पहला तो हमारा आ जाता है रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो वो रजिस्टर जो वो एनजीओज जिनको फॉरेन डोनेशंस चाहिए थी उनको एमएचए यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के साथ में रजिस्टर करना पड़ेगा, जो कि रजिस्ट्रेशन आपका 5 साल के लिए वैलिड होगा और फिर उसके बाद रिन्यूअल के लिए अप्लाई किया जा सकता है। FCRA के जो रजिस्ट्रेशन है वो इंडिविजुअल्स और एसोसिएशंस को दिए जाते हैं जिनकी definite cultural, economic, educational, religious या फिर सोशल प्रोग्राम्स होते हैं। पहली चीज तो ये हो गई। उसके बाद इसमें आ जाता है भाई प्रोहिबिटेड किसे किसे किया गया। कोई भी कैंडिडेट इलेक्शन के लिए, एडिटर या पब्लिशर ऑफ अ न्यूज़पेपर, जजेस, गवर्नमेंट सर्वेंट, इन सबको फॉरेन डोनेशन रिसीव करने से मना किया जाता है।
इनके यूटिलाइजेशन की अगर हम बात करें, इनके यूटिलाइजेशन की बात होगी, जहाँ फंड्स की यूटिलाइजेशन की बात होगी, तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस जिनको फॉरेन डोनेशंस मिलता है उनको इस एक्ट के रेगुलेशंस के हिसाब से जो पैसा मिला है उसी पर्पस के लिए पैसा खर्च करना है। और रिपोर्टिंग की अगर हम बात करें तो उनको एनुअल जो रिटर्न्स होते हैं वो भी फाइल करने पड़ते हैं, ठीक है। और फंड को दूसरे एनजीओ को आप ट्रांसफर नहीं कर सकते। तो भाई अगर हम एफसीआरए की सिग्निफिकेंस की बात करें तो एफसीआरए क्या करता है, आपका फॉरेन डोनेशन जो है उसको रेगुलेट करता है और ये इंश्योर करता है कि इससे हमारी इंटरनल सिक्योरिटी या एडवर्सली अफेक्टेड ना हो। एनजीओज और बाकी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए प्रोसेसेस को स्ट्रीमलाइन किया जाता है ताकि वो रजिस्टर कर सके और फॉरेन डोनेशंस रिसीव कर सकें। और इसके साथ साथ ये भी इंश्योर किया जाता है कि फॉरेन जो आपके डोनेशंस हैं वो लेजिटिमेट सोर्सेस के द्वारा दिए जा रहे हैं और लेजिटिमेट पर्पसेस के लिए ही इनको यूज किया जा रहा है। ये पूरी एफसीआरए टाइमलाइन है जो कि आप पढ़ सकते हैं पीडीएफ। सेकंड आ जाएगा food and agriculture organisation FAO, है ना, organises closing ceremony of the international year of millets IYM। तो इस इवेंट के जरिए मिलेट्स यानी कि जो मोटा अनाज होता है, कोर्स ग्रेन जिसे हम कहते हैं, है ना, ये हमने ज्योग्राफी में पढ़ा हुआ है, उनकी इंपॉर्टेंस को हाईलाइट किया गया है कि भाई इसके जरिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव किया जा सकता है और ये आपके ग्लोबल सुपर फूड के तौर पे सामने उभर कर आए, ठीक है। मिलेट्स आप सबको पता है, Indian millets nutritionally rich, drought tolerant और ज़्यादातर एरिड और जो आपके सेमी एरिड एरियाज होते हैं इंडिया के वहाँ पर उगाए जाते हैं, यानी कि कम बारिश चाहिए होती है। इनको कोर्स ग्रेन या कोर्स सीरियल्स कहा जाता है। इसके साथ साथ सीरियल्स ऑफ द पुअर भी इनको कहा जाता है। न्यूट्रिशनली सुपीरियर होते हैं वीट और राइस, है ना। और इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मिलेट का। इंडिया के बाद भाई हमारा जो है नाइजर आ जाता है और उसके बाद आ जाता है चाइना, ठीक है। तो काफी सारे वाइड इकोलॉजिकल कंडीशंस के लिए हाईली एडेप्टिव होता है और इसके अंदर जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है वो भी कम होता है, जिससे डायबिटीज वगैरह प्रिवेंट किया जा सकता है। तभी लोगों को बोला जाता है भाई आप पंच मेल वाला आटा खाइए, पाँच छह अनाज जो रहते हैं उनका मिक्स वाला, खासकर ये आपके मिलेट्स वाला, वीट वाला टोटली बंद कर दीजिए। इसके गुड सोर्सेज आ जाते हैं, लाइक इसमें आयरन, जिंक, कैल्शियम वगैरह मिल जाता है। ये ग्लूटेन फ्री भी होता है, ठीक है। अब इंडिया के कुछ इनिशिएटिव्स जो मिलेट्स को प्रमोट करने के लिए लॉन्च किए गए थे, तो ministry of food processing industries जो है उन्होंने प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम आपकी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के लिए जारी की थी फॉर मिलेट बेस्ड प्रोडक्ट्स, ठीक है। इसके साथ साथ इनको पोषण अभियान में भी इंक्लूड किया गया है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन और चाइल्ड डेवलपमेंट की द्वारा नोडल मिनिस्ट्री आ जाती है, ठीक है। तो ये सब भाई हमारे मिनट्स के बात हो गई।
तीसरा आ जाते हैं tissue culture lab to generate saplings of threatened और रेयर नेटिव दिल्ली ट्रीज। तो भाई आपकी एक टिश्यू कल्चर लैब जो है वो आपकी असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में सेटअप की जा रही है। कुछ इसमें स्पीसीज भी भाई आपकी आइडेंटिफाई की गई हैं, जैसे कि हिंगोट, उसके साथ साथ खैर, खैर के साथ साथ बिस्तेंदू, और आ जाती है सीरी और पला। ठीक है, अब अगर हम पीटीसी यानी कि प्लांट टिश्यू कल्चर की बात करें तो इसमें अनडिफरेंशिएटेड प्लांट सेल्स होते हैं, उनका कल्टीवेशन किया जाता है। सिंथेटिक मीडिया पर टिश्यूज या फिर ऑर्गन्स को क्या किया जाता है, एक एसेप्टिक एनवायरनमेंट में और सुटेबल कंट्रोल फिजिकल कंडीशन में प्लांट किया जाता है। ठीक है, ये आपके प्लांट के सर्टेन टोटिपोटेंसी वाले जो आ, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उन पे डिपेंड करता है। ठीक है, अब ये जो टोटिपोटेंसी होता है ये क्या हो, ये आपका वेजिटेटिव सेल की एबिलिटी होती है जिसके द्वारा वो डिवाइड हो सकता है, डिफ्रेंशिएट हो सकता है किसी भी स्पेशलाइज्ड सेल में। ठीक है, तो पीटीसी के अलग अलग टाइप्स आ जाते हैं। एक तो आपका आ जाता है ऑर्गन कल्चर और दूसरा आ जाता है सीड कल्चर। ठीक है, ऑर्गन कल्चर में क्या होता है कि प्लांट का कोई भी part, root, stem, leaf, flower वगैरह, इन सबको कल्चरिंग पर्पसेस के लिए यूज किया जाता है। और सीड कल्चर में क्या होता है कि जो एक्सप्लांट्स आपके ऑलरेडी कल्टीवेटेड और वाइट्रो कंडीशन में ग्रोन जो प्लांट्स हैं उनसे लिए जाते हैं। ठीक है, और उसके बाद एक और आ जाता है, इसको कहा जाता है एम्ब्रियो कल्चर। ठीक है, इसमें एम्ब्रियो को आइसोलेट किया जाता है और वाइट्रो कंडीशंस में उनको उगाया जाता है। ठीक है, तो अगर डिसीज फ्री प्लांट्स चाहिए, रैपिड मल्टीप्लिकेशन चाहिए प्लांट्स का, लार्ज स्केल फैब्रिकेशन चाहिए आर्टिफिशियल सीड्स का, तो वही पीटीसी का यूज करते हैं। चैलेंजेस आ जाते हैं कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर कम है, स्किल्ड मैन पावर कम है, वगैरह वगैरह। फोर्थ बात करेंगे हंड्रेड ईयर्स ऑफ वैकोम सत्याग्रह की। ठीक है, तो भाई वैकोम सत्याग्रह को आपका प्रिंसली स्टेट ऑफ ट्रेवनकोर में स्टार्ट किया गया था, जो कि अब केरला में लाई करता है। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट मूवमेंट था जिसके द्वारा टेम्पल एंट्री जो है मूवमेंट्स इंडिया में स्टार्ट हुए, मंदिरों में एंट्री करने को लेके। तो जो लोअर कास्ट थी उनको पहले एक्सक्लूड किया जाता था भाई, है ना, कि भाई वैकोम महादेव का जो टेम्पल था और सराउंडिंग रोड्स पे वो नहीं जा सकते थे। तो इस इश्यू को सबसे पहले आपका एजवा लीडर जो थे टी के माधवन, उन्होंने हाईलाइट किया 1917 में। एक एडिटोरियल उन्होंने दिया अपने न्यूज़पेपर में, उसका नाम था देशाभिमानी। ठीक है, 1923 में क्या हुआ कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो आपका सेशन हुआ काकीनाडा में, केरल में, वहां पे केरल की जो प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटी थी उन्होंने रेजोल्यूशन पास किया कि एंटी अनटचेबिलिटी कॉज के खिलाफ अब को हम प्रायोरिटी में रख रहे हैं, छुआछूत नहीं होनी चाहिए। अब सत्याग्रह की बात करें तो जो मूवमेंट है इसमें नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट किए गए, ठीक है, कि इक्वल एक्सेस पब्लिक स्पेसेस का सारी कास्ट के लिए होना चाहिए। तीन सत्याग्रही के जो ग्रुप्स थे जो अलग अलग कम्युनिटीज को रिप्रेजेंट कर रहे थे, जैसे कि नायर हो गए, ठीक है, उनके साथ में इहावा हो गए और उसके साथ साथ में पुलाया हो गए।
यहाँ के जो ग्रुप्स थे उन्होंने पीसफुली रिस्ट्रिक्टेड एरियाज को अप्रोच किया। पहला ग्रुप जो था उसको केशव मेनन लीड कर रहे थे और भी बहुत सारे की लीडर्स आ जाते हैं। टी के माधवन, के केलप्पन जो है, के केलप्पन को केरल गांधी नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और उसके बाद में के पी केशव मेनन हो गए, George Joseph Mahatma Gandhi, C Rajagopalachari, E V Ramaswamy जिसको पेरियार भी कहा जाता है, इन्होंने वाइकोम को विजिट किया अपना सपोर्ट देने के लिए। अब 603 दिनों तक आपका आंदोलन चला, यूनिटी काफी सारी कास्ट वगैरह में आई। तीन से जो चार में से तीन रोड्स थी जो टेम्पल्स के पास में थी, उनको सबके लिए 1925 में खोल दिया गया। फिर 1936 में क्या हुआ कि जो महाराजा थे ट्रेवनकोर के, उन्होंने टेम्पल एंट्री प्रोक्लेमेशन जारी किया, जिसके द्वारा सारी मार्जिनलाइज कास्ट को एक्सेस दिया गया टेम्पल का। कुछ और टेम्पल एंट्री मूवमेंट्स आ जाते हैं, जैसे कि एक आपका आ जाता है कालाराम, ठीक है। कालाराम टेम्पल एंट्री मूवमेंट 1930 का है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा लीड किया गया। और गुरुवयूर सत्याग्रह है 1931 का, इसको अभी आपका डॉक्टर के केलप्पन के द्वारा लीड किया। फिर बात करते हैं drought posing risk to the cardamom sector, यानी कि इलायची। कार्डमम आपको पता है ये आपका होता है एक मोनोटाइप, है ना, मोनोटाइप जेनस होता है प्लांट्स का, जो कि ट्रॉपिकल इंडो मलय रीजन में पाया जाता है, है ना, यानी कि वेस्टर्न घाट्स के फॉरेस्ट में काफी ज्यादा एवरग्रीन रेनी फॉरेस्ट में पाया जाता है। इसका कल्टीवेशन केरल में किया जाता है बहुत ज्यादा, 58% तक केरल, उसके बाद कर्नाटक और तमिलनाडु आ जाते हैं। रेनफॉल इनको चाहिए होती है डेढ़ सौ से लेके ढाई सौ सेंटीमीटर तक, ठीक है। टेम्परेचर 15 डिग्री सेल्सियस से लेके 35 डिग्री सेल्सियस तक, और हाइट आपकी 600 से लेके 1200 मीटर अबव मीन सी लेवल आ जाती है। सॉइल होती है भाई आपकी एसिडिक फॉरेस्ट लोमी सॉइल, ये भाई इनको सॉइल चाहिए, ठीक है। चैलेंजेस की बात करें इनको कल्टीवेशन करने को लेके, तो हाई क्लाइमेटिक सेंसिटिव होती है, लोकेशन स्पेसिफिक क्रॉप होती है भैया, अलग आपकी लोकेशन पे ही उगाई जाती है, ठीक है। इनका जो स्कोप फॉर एरिया एक्सपेंशन है काफी ज्यादा लिमिटेड है, क्योंकि ये सिर्फ हाई एल्टीट्यूड पर ही उगती है, और हाई पेस्ट और डिसीज इंसिडेंस इनमें काफी ज्यादा पाए जाते हैं, यानी कि कीड़े वगैरह बहुत जल्दी पड़ जाते हैं। तो वर्ल्ड बैंक के हिसाब से इंडिया जो है वो सेकेंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर आ जाता है कार्डमम का इन 2021। फर्स्ट नंबर पे आता है भाई आपका ग्वाटेमाला, ठीक है। इसके साथ साथ स्पाइस बोर्ड ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें तो इसको 1987 में आ, क्या बोलते हैं बनाया गया था, गठन किया गया था स्पाइस बोर्ड एक्ट 1986 के अंडर में। इसका हेडक्वार्टर कोचिन केरला में आ जाता है। ऑटोनॉमस बॉडी है जो कि 52 शेड्यूल्ड स्पाइसेस और कार्डमम के डेवलपमेंट के लिए जिम्मेदार है, एक्सपोर्ट प्रमोशन भी करती है। मिनिस्ट्री हमारी आ जाती है ministry of commerce and industry.
फिर जीरो एफआईआर की बात होगी तो जीरो एफआईआर का मतलब एक ऐसी एफआईआर जिसको रजिस्टर किया गया है इरिस्पेक्टिव कि भाई किस एरिया में जो है वो हमारा ऑफेंस हुआ है ना। ऑफेंस किसी भी एरिया में हो, इसको रजिस्टर किया जाएगा, किसी और दूसरे एरिया में कर सकते हैं। एक बार इसको रजिस्टर कर लिया जाए तो फिर इसको अप्रोप्रिएट पुलिस स्टेशन में ट्रांसफर कर दिया जाता है इन्वेस्टिगेशन के लिए। कोई भी जो रेगुलर एफआईआर नंबर होता है वो इनिशियली प्रोवाइड नहीं कराया जाता है। रेलेवेंट पुलिस स्टेशन क्या करता है, आपका नई एफआईआर जब दर्ज करता है तब एफआईआर नंबर भी जनरेट होता है। जीरो एफआईआर का जो प्रोविजन है वो आपका सेक्शन 154 में आ जाता है सीआरपीसी 1973 में, जो कि अब शायद बदल चुका है, ठीक है। तो ये जस्टिस वर्मा जो कमेटी थी उनकी रिकमेंडेशंस के बाद 2012 में निर्भया केस के बाद में इसको एस्टेब्लिश किया गया। नेक्स्ट आएगा एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी। तो आईएमएफ बोर्ड जो है वही इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का जो बोर्ड है, उन्होंने एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी जो है ईएफएफ अरेंजमेंट को बढ़ा दिया है एट बिलियन डॉलर से। किसके लिए किया भाई? ये इन्होंने किया है इजिप्ट के लिए, ठीक है। ईएफएफ की बात करें तो ये फाइनेंशियल असिस्टेंस देता है कंट्रीज को जिनको serious medium term balance of payment issues face करने पड़ रहे हैं स्ट्रक्चरल वीकनेसेस की वजह से। ये लॉन्गर प्रोग्राम एंगेजमेंट और लॉन्गर रिपेमेंट पीरियड भी इनको अवेलेबल कराता है ना, ज़्यादा टाइम में आप पे करिए। ईएफएफ सपोर्ट कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम जो है वो आपका focus देता है कि भाई कैसी पॉलिसीज किसी भी कंट्री को अपनानी चाहिए ताकि स्ट्रक्चरल इम्बैलेंसेस जो है उनको एक लंबे पीरियड ऑफ टाइम तक सही किया जा सके। सारी मेंबर कंट्रीज जिनको एक्चुअल या पोटेंशियल एक्सटर्नल फाइनेंसिंग की जरूरत होती है वो इसके लिए एलिजिबल हो जाता। फिर बात करते हैं इंटरैक्ट की, यानी कि international network for terrestrial research and monitoring in the Arctic, ठीक है। ये एक लार्ज नेटवर्क है रिसर्च स्टेशंस का, ठीक है, जो कि आर्कटिक और उसके आसपास के एरियाज में फोकस्ड है। रिसर्च स्टेशंस आपके बहुत अलग अलग कंट्रीज में फैले हुए हैं, लाइक आपका नदर्न यूरोप आ जाता है, ठीक है, रशिया आ जाता है, यूएस, कनाडा, कनाडा के साथ साथ ग्रीनलैंड ये भी कवर हो जाता है, ठीक है, आइसलैंड भी आ जाता है, इसमें फेरो आइलैंड्स और स्कॉटलैंड भी आ जाता है। इस प्रोजेक्ट को ईयू के द्वारा फंड किया गया है, यूरोपियन यूनियन के द्वारा। इनका सीधा सा एम है identifying, understanding, predicting and responding to diverse environmental changes जो कि आर्कटिक के आसपास हो रहे हैं। फिर बटरफ्लाई सिसाडा की बात करेंगे, नई स्पाइसेस जो स्पीसीज है बटरफ्लाई की, इसको सिसाडा नाम दिया जा रहा है। ये मेघालय में ढूंढी गई, खोजी गई, ठीक है। ये आपकी आ, क्या बोलते हैं, एक आपका जेनस होता है, इसको कहा जाता है बैक्वेटर्नाइन, सॉरी बैक्यूअर्टिना, ठीक है। इसको बिलोंग करती है, फर्स्ट एवर रिकॉर्ड इस जेनस का इस हमारे देश में पाया गया है। ये जो स्पीसीज इस जेनस में आती है इसको बटरफ्लाई सिसाडा नाम से जाना जाता है, फुल विंग्स की वजह।
प्रेजेंट डिस्कवरी जो है उससे पता चल रहा है इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो साउथ ईस्ट एशिया से लेके नॉर्थ ईस्ट इंडिया तक है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं स्वेल वेव्स की। तो स्वेल वेव्स आपकी केरल के कई सारे एरियाज में आई हैं और जो कोस्टल एरियाज हैं वहां पर इन्यूडेशन कर दिया है, यानी कि एक तरीके से उन्होंने फ्लडिंग की सिचुएशन क्रिएट कर दी है। ये कौन सी वेव्स होती है भाई? स्वेल वेव्स आपकी मैकेनिकल या फिर सरफेस सरफेस ग्रेविटी वेव्स होती है जो कि डिस्टेंट वेदर सिस्टम्स के द्वारा जनरेट होती है, जो कि ओशंस में माइल थाउजेंड्स ऑफ माइल्स तक फैली रहती है। ये वेव्स आपकी अलग अलग डायरेक्शंस में प्रोपेगेट कर सकती हैं, ठीक है। विंड के डायरेक्शन से अलग आपकी प्रोपेगेट कर सकती है। विंड वेव्स तो भाई अपनी डायरेक्शन में ले जाती है, ये आपकी अलग अलग डायरेक्शंस में कर सकती है। ये जनरली क्या करते हैं, कोई भी लोकल विंड्स या कोस्टल एनवायरनमेंट में चेंजेस नॉर्मली नहीं आता है इनके आने पर, ठीक है। इनको लोकली केरल में कलाकट्टल नाम से जाना जाता है, इनको मैंने पढ़ा था ज्योग्राफी में। फिर उसके बाद श्यामजी कृष्णा वर्मा की बात करेंगे। प्राइम मिनिस्टर ने revolutionary freedom fighter Shyamji Krishna Varma को उनकी पुण्यतिथि पर याद किया, उनको श्रद्धांजलि दी। इनका जन्म गुजरात में हुआ था। इन्होंने स्थापना की इंडियन होम रूल सोसाइटी की, ठीक है। इसके साथ साथ लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना भी इन्होंने की, जिसको एंटी ब्रिटिश एक्टिविटीज को यूज करने के लिए काफी ज्यादा यूज किया गया, ठीक है। इंडिया के इंडिपेंडेंस को उन्होंने बहुत सारे कॉजेस के थ्रू प्रोपेगेट किया। इन्होंने एक जर्नल भी लॉन्च किया, उस जर्नल का नाम था इंडियन सोशियोलॉजिस्ट, ठीक है। 1905 में उनको लॉ की प्रैक्टिस करने से बैन कर दिया गया था, ठीक है। इनर टेम्पल के द्वारा एक प्रोफेशनल एसोसिएशन आ जाती है बैरिस्टर्स की लंदन में, क्योंकि इनके ऊपर सेडिशन के चार्जेस लगाए के खिलाफ लिख। ट्वेल्थ बात करेंगे India's defence exports reached an all time high of rupees twenty one eighty three, twenty one thousand eighty three crore in financial year twenty twenty three twenty twenty four by ministry of defence. तो इससे इंडिकेशन क्या मिल रहा है? इससे इंडिकेशन मिल रहा है कि इंडिया के जो डिफेंस के एक्सपोर्ट्स हैं, मतलब हमारा जो भाई सामान बाहर भेजा जा रहा है, है ना, वो आपका थर्टी वन टाइम्स बढ़ चुका है पिछले दस सालों में, ठीक है। अगर हम 2013-2014 की बात करें तो उसके रिस्पेक्ट में भाई हमारा जो है तकरीबन 31 टाइम्स वही बढ़ चुका है। और अगर 2022 और 2023 की बात करें तो 32.5 इंक्रीमेंट वही देखा गया है, ठीक है। इसके साथ साथ एक्सपोर्ट ऑथराइजेशन हैं वो भी आपके इस फाइनेंशियल ईयर में 1507 तक पहुंच चुके हैं। प्राइवेट सेक्टर ने तकरीबन 60% कंट्रीब्यूट किया है डिफेंस एक्सपोर्ट।
अब इसकी सिग्निफिकेंस की बात करते हैं तो इससे पता चलता है कि भाई हमारी जो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज है वो बढ़ रही है, सेल्फ रिलायंस हमारा डिफेंस के मामले में बढ़ रहा है, नई टेक्नोलॉजी हम लोग यूज कर रहे हैं, डिफेंस वैल्यू चेन जो है उसके साथ इंटीग्रेशन हो रहा है, ठीक है। डिफेंस की जो भाई आपकी वैल्यू चेन है उसके साथ इंटीग्रेशन आपका हो रहा है। मेजर कंट्रीज को हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इटली, नेपाल वगैरह वगैरह को। डिप्लोमेटिक रिलेशंस हमारे बढ़ रहे हैं अलग अलग कंट्रीज के साथ में, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बढ़ रही है, कोऑपरेशन किया जा रहा है डिफेंस में, ठीक है। चैलेंजेस की अगर हम बात करते हैं तो जो लार्ज ऑर्डर्स आपके आते हैं, ठीक है, लार्ज ऑर्डर्स जो है उनको प्रॉफिटेबिलिटी भी भाई चाहिए होती है, हाई कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग जो आर्मामेंट रहता है उसमें प्रॉफिटेबिलिटी भी चाहिए होती है, यानी कि हमें सफिशिएंट प्रॉफिट भी जनरेट करना है। और एक्सपोर्ट क्लियरेंसेज में जो डिले होते हैं उसकी वजह से इंडियन डिफेंस प्रोडक्ट्स के मामले में कॉम्पिटिटिवनेस थोड़ी बढ़ जाती है, ठीक है। इनिशिएटिव्स बाय डिफेंस एक्सपोर्ट्स के मामले में जो हम लोगों ने लिए हैं, इसमें आपका एफडीआई की बात करें, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है वो आपका ऑटोमेटिक रूट के थ्रू 74% तक कर दिया गया, ठीक है। इनोवेशन फॉर डिफेंस एक्सीलेंस यानी कि आईडेक्स जो है इसको लॉन्च किया गया सेल्फ रिलायंस अचीव करने के लिए और इनोवेशन और टेक्नोलॉजी को डिफेंस के मामले में फोस्टर करने के लिए। डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर यानी कि डीएपी 2020, इसके जरिए indigenous content various categories of procurement में बढ़ाया गया और डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर जो है उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु में आपके इस्टेब्लिश भी किए गए। नेक्स्ट आते हैं थर्टीन पे, international organisation for migration IOM release the report a decade of documenting migrant death, ठीक है। इस रिपोर्ट को आईओएम की मिसिंग माइग्रेंट्स प्रोजेक्ट एमएमपी के 10 साल के कंप्लीट होने के बाद रिलीज किया गया। एमएमपी को 2014 में आपका लॉन्च किया गया था ताकि डेथ और डिसअपीयरेंसेस जो होती हैं, है ना, उनको डॉक्यूमेंट किया जा सके कि जब लोग एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करते हैं तो जो लोगों की मृत्यु होती है या फिर जो लोग गायब हो जाते हैं तो उनके बारे में भाई डॉक्यूमेंटेशन प्रॉपर किया जाए। आईओएम की स्थापना 1951 में की गई थी, ठीक है, और ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है in the field of migration. इसके जो हेडक्वार्टर है वो आ जाता है जिनीवा यानी कि स्विट्जरलैंड पे। 175 मेंबर स्टेट्स आ जाते हैं इंक्लूडिंग इंडिया। की फाइंडिंग्स की बात करें इस रिपोर्ट की तो more than 1 in 3 migrant जिसकी कंट्री ऑफ ओरिजिन आइडेंटिफाई किया जा सकता है वो आपका कंफ्लिक्ट वाली कंट्रीज से आता, ठीक है, यानी कि 3 में से 1 से ज्यादा जो आपके माइग्रेंट्स है वो कंफ्लिक्ट वाली कंट्री से आ रहे हैं। 2/3 जो आपकी डेथ्स हो रही हैं उनको डॉक्यूमेंट किया गया आईओएम की एमएम की, एमएमपी के द्वारा, वो आइडेंटिफाई रही है। मेजर कॉजेज ऑफ डेथ में आपकी ड्रोनिंग आ जाता है, बह जाते हैं, व्हीकल एक्सीडेंट्स आते हैं, suffocation due to fuel inhalation, ठीक है, कई बार कंटेनर्स में बंद करके जाते हैं, इनएडिक्वेट शेल्टर, हेल्थ केयर वगैरह इसमें आ जाते हैं, ठीक है।
माइग्रेशन का मतलब होता है जब लोग एक जगह से दूसरी जगह जा रहे होते हैं, अपनी यूजुअल रेसिडेंस की जगह से किसी दूसरी नई जगह पर जा रहे होते हैं, या तो इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस करके या फिर एक स्टेट के अंदर भी जा सकते हैं। फैक्टर्स बहुत हो जाते हैं, urbanisation, marriage, economic disparities, political instability, impact of climate change वगैरह वगैरह, ठीक है। फिर नेक्स्ट आ जाते हैं, scientist discover evidence of ozone on Jupiter's moon Callisto. तो देखो भाई, ये जो डिस्कवरी है ये आपकी तब आई जब रिसर्चर्स इन्वेस्टिगेट कर रहे थे सल्फर डाइऑक्साइड का एवोल्यूशन जुपिटर के मून पे, ठीक है, यूवी रेडिएशन के थ्रू। तो इससे पता चला कि भाई ओ थ्री यानी कि ओजोन की प्रेजेंस कैलिस्टो पे पाई गई है। अब इसकी सिग्निफिकेंस की बात करें तो भाई ओ थ्री आपको पता है तीन ऑक्सीजन एटम से बनती है, अनस्टेबल कंपाउंड होता है और इजीली बनाया जा सकता है, तोड़ा भी जा सकता है। ओ थ्री की जो लेयर है वो आपको स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है, ठीक है, पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर अबव द ग्राउंड। ये एक इनविजिबल शील्ड की तरह काम करती है और हार्मफुल रेडिएशन जो सन से आती है उससे अर्थ को बचाती है। यूवी जो रेंज होती है वो हमारे डीएनए को डैमेज कर सकती हैं, म्यूटेशंस ला सकती हैं और स्किन कैंसर और कैटरेक्ट ह्यूमंस में ला सकती हैं। इसके साथ साथ यूवी लाइट प्लांट ग्रोथ को भी रोकती है और इसके डेट्रीमेंटल इफेक्ट बहुत सारे ऑर्गेनिज्म पे होते हैं। तो ओ थ्री की जो कंसेंट्रेशन आपका अर्थ के सरफेस के पाया, पास पाया जाता है उसको पॉल्यूटेंट के तौर पे माना जाता है और वो ह्यूमंस, प्लांट्स और एनिमल्स के लिए काफी ज्यादा नेगेटिव इफेक्ट करता है। लाइक देखो, दो बाई सरफेस में हमारी पाई जाती है, एक है स्ट्रेटोस्फीयर थोड़ी ऊपर और एक नीचे की तरफ। नीचे वाली जो लेयर है वो हार्मफुल होती है, ऊपर वाली गुड ओजोन होती है। कैलिस्टो की बात करें, इसको गैलीलियो गैलीलाई कैलिस्ट ने बेसिकली डिस्कवर किया था। कैलिस्टो जुपिटर का सेकेंड लार्जेस्ट मून आ जाता है और थर्ड लार्जेस्ट मून आ जाता है सोलर सिस्टम में। जुपिटर के ऑफिशियली 95 रिकॉग्नाइज्ड मून्स हैं, सबसे बड़ा जो है वो आपका गैनीमीड आ जाता है, ठीक है। It is most heavily cratered object in our solar system. फिर बात करते हैं prime minister attends commemoration ceremony of 90 years of Reserve Bank of India. तो देखो मित्रों, रॉयल कमीशन और इंडियन करेंसी 1926, इसको एक और नाम से जाना जाता है हिल्टन यंग कमीशन। इन्होंने आरबीआई की स्टैब्लिशमेंट की बात कही थी, रिकमेंडेशन दिया था, जिसको इंडियन सेंट्रल बैंकिंग इंक्वायरी कमेटी ने 1931 में रीइटरेट किया, दोबारा दोहराया। फिर आरबीआई आपका 1935 में इसको एस्टेब्लिश किया गया Reserve Bank of India Act 1934 के अंडर में, और इसके पहले जो आपके गवर्नर थे वो थे सर ऑसबॉर्न स्मिथ, ठीक है। इसको 1949 में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया, नेशनलाइज किया गया। इसके ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की तरफ देखें तो भाई एक सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होता है जिसको गवर्नर हेड करते हैं। चार के करीब भाई डेप्यूटी गवर्नर्स होते हैं जिनको सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। गवर्नर और डेप्यूटी गवर्नर जो है वो आपके पाँच साल से ज्यादा टर्म होल्ड नहीं कर सकते। बाकी जैसा सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे उनको अपॉइंट वगैरह करती तो फिक्स कर देती है, इनको रीअपॉइंट नहीं किया जाता, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं artificial sun sets the new world record of 48 second long operation at 100 million degree. तो भाई कोरिया की जो super conducting tokamak advance research fusion reactor जो है, के एस टी ए आर इसको कहा जा रहा है, वो आपके, आ, क्या बोलते हैं उस टेम्परेचर को उन्होंने अचीव कर लिया है जो सन की कोर के, जो सूरज की कोर है उससे 7 गुना ज्यादा है, ठीक है। इनका न्यूक्लियर फ्यूजन का प्रोसेस उन्होंने किया है। कस्टार जो है इसने हाई कंफाइनमेंट मोड जिसको एच मोड कहा जाता है उसको भी अचीव कर लिया, उसको मेंटेन किया है तकरीबन 100 सेकंड्स के लिए, ठीक है। एच मोड एक स्टेबल प्लाज्मा स्टेट होती है। प्लाज्मा हॉट चार्ज गैस होती है जो कि आपकी पॉजिटिव आयंस की बनी होती है, फ्री मूविंग इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, यूनिक प्रॉपर्टीज होती है, सॉलिड लिक्विड और गैसेस से अलग अलग, ठीक है। अब आगे बात करते हैं one vehicle one fast tag की। तो national highways authority of India N H A I, इन्होंने वन व्हीकल वन फास्टैग को लॉन्च कर दिया है। इसका सीधा सा एम है कि भाई सिंगल फास्टैग मल्टीपल, क्या बोलते हैं, सिंगल फास्टैग जो है वो आपको मल्टीपल व्हीकल्स के लिए यूज नहीं किया जाना है, या फिर मल्टीपल फास्टैग्स को एक पर्टिकुलर व्हीकल से आपको लिंक नहीं करना, ठीक है। तो फास्टैग आप सबको पता है भाई एक ऐसा डिवाइस होता है जिसमें रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी रहती है, आर एफ आई टी जो रहती है ये टेक्नोलॉजी इसमें यूज की जाती है ताकि टोल पेमेंट डायरेक्टली किए जा सके जब व्हीकल आपका मोशन में होता है। ये ministry of road transport highways and N H A I का फ्लैगशिप प्रोग्राम है। फिर बात करेंगे स्नो लेपर्ड पैंथेरा अनसिया की। तो एक्सपर्ट्स ने स्नो लेपर्ड्स के कंजर्वेशन की बात कही है कि भाई ये आपकी इंडिकेटर स्पीसीज की कैटेगरी में आ जाती हैं, ऐसा उन्होंने बोला है, ठीक है। इंडिकेटर स्पीसीज एक स्पीसीज एक ऐसी ऑर्गेनिज्म होती है जिसकी प्रेजेंस या एब्सेंस से स्पेसिफिक कंडीशंस किसी भी इकोसिस्टम में जनरेट हो सकती है। आई यू सी एन ने इसको वनरेबल की कैटेगरी में डाला है, साइट्स ने इसको अपेंडिक्स 1 की कैटेगरी में डाला है। इसके हैबिटेट की बात करें तो 12 स्नो लेपर्ड रेंज कंट्रीज आ जाती हैं, अफगानिस्तान, भूटान, चाइना, इंडिया, कजाकिस्तान वगैरह। इंडिया में तकरीबन 718 स्नो लेपर्ड्स पाए जाते हैं। फिर बात करेंगे SEBI complaint redress system SCORES 2.0। तो securities and exchange board of India SEBI ने स्कोर्स 2.0 वर्जन लॉन्च किया है, जिससे इन्वेस्टर कंप्लेंट रिड्रेस मैकेनिज्म आपका और ज्यादा मजबूत हो जाएगा in securities market by making this process more efficient. SCORES आपका एक ऐसा ऑनलाइन सिस्टम है जिसमें इन्वेस्टर्स जो सिक्योरिटीज मार्केट्स में डील करते हैं वो अपनी कंप्लेंट्स को वेब यूआरएल या फिर ऐप के थ्रू रजिस्टर कर सकते हैं। स्कोर्स 2.0 के फीचर्स की तरफ देखें तो इसमें टाइमलाइन जो है उनको रिड्यूस कर दिया गया है।
ठीक है, कि भाई जो रिड्रेसल आपका इन्वेस्टर कंप्लेंट्स का होता है सिक्योरिटीज मार्केट में, उस टाइमलाइन को कम कर दिया गया है। ठीक है, 21 कैलेंडर डेज के अंदर आपको जो है कंप्लेंट के रिसीव के उसको सॉल्व करना होता है। ऑटो रूटिंग ऑफ कंप्लेंट्स भी इंट्रोड्यूस कर दिया गया है ताकि concern regulated entity time lapse को एलिमिनेट कर दे और उसके साथ डील कर सके। इंटीग्रेशन इसका KYC registration agency database के लिए भी कर दिया है, ईडी इजी रजिस्ट्रेशन के लिए। फिर आ जाता है नेगेटिव लीप सेकंड। तो रिसर्चर्स ने ये दिखाया है कि जो आइस की मेल्टिंग बहुत तेजी से हो रही है, है ना, it may have delayed need for adding negative leap second. ठीक है, अब नेगेटिव लीप सेकंड क्या होता है? ये एक आपका सेकंड ही होता है, ठीक है, जिसको क्लॉक से सब्ट्रैक्ट कर लिया जाता है ताकि अर्थ की रोटेशन के साथ में इनको अलाइन किया जा सके। ये तब किया जाता है जब अर्थ आपका ज्यादा तेजी से स्पिन कर रही हो, दिन की जो आपकी लेंथ है वो बढ़ती चली जा रही हो। ये पॉजिटिव लीप सेकंड सेकंड के अपोजिट रहता है, यानी कि पॉजिटिव लीप सेकंड में आपका एक सेकंड क्लॉक में जोड़ा जाता है। ये तब किया जाता है जब लेंथ ऑफ द डे आपकी ज्यादा तेज हो रही हो, यानी कि अर्थ आपकी ज्यादा स्लोली भी आपकी स्पिन हो रही है, यानी कि पॉजिटिव की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो अभी तक 27 पॉजिटिव लीप सेकंड्स आपके जोड़े जा चुके हैं, लेकिन कोई भी निगेटिव लीप सेकंड नहीं जोड़ा जा चुका। फिर आते हैं कोंडा रेड्डी ट्राइब की तरफ। तो इस ट्राइब ने अपनी इंडिजिनियस नॉलेज को इंडियन लॉरेल ट्री जो है, ठीक है, इंडियन लॉरेल ट्री के बारे में जो इनकी इंडिजिनियस नॉलेज है वो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स के साथ में शेयर की। ठीक है, इनको पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप की कैटेगरी में रखा जाता है जो कि गोदावरी रिवर के बैंक्स को इनहेबिट करते हैं आंध्र प्रदेश में। ये पोडो कल्टीवेशन भी प्रैक्टिस करते हैं जिसको शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहा जाता है। अब अगर हम लॉरेल ट्री की बात करें तो इसका साइंटिफिक नाम है टर्मिनेलिया टोमेंटोसा। ठीक है, डेसिडियस ट्रीज होते हैं, 30 मीटर तक हाइट अचीव कर लेते हैं। ये अपने ट्रंक्स में पानी भी स्टोर कर लेते हैं समर के दौरान। ठीक है, इनको हेमरेज, अल्सर्स और फ्रैक्चर्स को ठीक करने में यूज किया जाता है। इनको इंडियन सिल्वर ओक के नाम से भी जाना जाता है और इसके टिम्बर की बहुत अच्छी खासी कमर्शियल वैल्यू होती है। फिर बात करेंगे कोडाईकनाल सोलर ऑब्जर्वेटरी यानी कि के एस ओ की। तो ये अपने one twenty fifth years of establishment में एंटर कर रहा है। इसको 1899 में एस्टेब्लिश किया गया था और फिर इसके बाद में आ, इसके अंदर मद्रास ऑब्जर्वेटरी को भी जोड़ दिया गया था। ठीक है, बेसिकली इसको सेटअप किया गया था ताकि सन किस तरीके से अर्थ के एटमॉस्फेयर को हीट करता है उसको समझने के लिए और उसके साथ साथ मानसून पैटर्न्स को भी समझने के लिए। ठीक है, तो कोडाईकनाल आपका इसीलिए चूज किया गया था क्योंकि ये इक्वेटर के ज्यादा पास आ जाता है, है ना, और यहाँ पे जो आपका एल्टीट्यूड वाला एरिया है ये dust free high altitude location है। तो ये ऑब्जर्वेटरी करंटली आपकी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स के अंडर में आ जाती है और तमिलनाडु के पलानी रेंज ऑफ माउंटेन्स में आ जाती है। ठीक है, यहाँ पर आपके टेलीस्कोप्स आ जाते हैं, लाइक एच अल्फा टेलीस्कोप आ जाता है, ट्विन टेलीस्कोप आ जाता है, W A R M wide light active region monitor telescope वगैरह भी यहाँ पर स्टैब्लिश किए गए।
अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं growing number of US states restricting और बैनिंग डाइवर्सिटी प्रोग्राम्स और यूनिवर्सिटी कैंपस। तो भाई पहले क्या था कि यूएस में डीईआई प्रोग्राम्स आपके चलाए जाते थे, यानी कि डाइवर्सिटी, इक्विटी एंड इंक्लूजन। इसमें बहुत सारी अमेरिकन यूनिवर्सिटीज स्पेशल कंसिडरेशन दिया करती थी माइनॉरिटी स्टूडेंट्स को, ताकि असमानताएं दूर की जाएं, जैसे हमारे यहाँ रिजर्वेशन आ जाता है। लेकिन जून 2023 में क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट जो यूएस का था उन्होंने अफर्मेटिव एक्शन को खत्म करने की बात कर कि भाई अफर्मेटिव एक्शन जो है यूनिवर्सिटी एडमिशंस में अब कंसिडर नहीं किया जाना चाहिए। अफर्मेटिव एक्शंस का मतलब होता है ऐसे पॉजिटिव स्टेप्स जिनके द्वारा सर्टेन हिस्टोरिकली ऑप्रेस्ड ग्रुप जो सोसाइटी के होते हैं उनको एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट के मामलों में थोड़ा तरजीह दिया जाए, उनका रिप्रेजेंटेशन बढ़ाया जाए, वही रिजर्वेशन वाला एंगल आ जाए, ठीक है। तो अफर्मेटिव एक्शन को अगर हम इंडिया और यूएस के मामलों में आ, अगर हम वो करते हैं, इनको कंपेयर करते हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशनल ओरिजिन की बात करें तो इंडिया में अफर्मेटिव एक्शन जो है वो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल ओरिजिन है, उसका कॉन्स्टिट्यूशन ने साफ साफ उसके बारे में बताया है। यूएसए में भी इक्वल प्रोटेक्शन क्लॉज आपका फोर्टीन्थ अमेंडमेंट का आ जाता है, उसको आपका आ, लाया गया अफर्मेटिव एक्शंस को परमिट करने के लिए। इंडिया में आर्टिकल 15 आ जाता है, आर्टिकल 16 आ जाता है, उसमें स्टेट को बोला है कि भाई आप रिजर्वेशन प्रोवाइड कराइए, ठीक है। और यूएसए में जो है वो आपका 1961 में एग्जीक्यूटिव ऑर्डर लाया गया था, उसके बाद में सिविल राइट एक्ट भी इनका लाया गया था ताकि इसको एक लीगल बैकिंग दी जा सके। सिंपल सा पर्पस आ जाता है भाई इंडिया में कि हिस्टोरिकल डिस्क्रिमिनेशन जो बहुत सारे ग्रुप्स के साथ में हुआ था, जिनको टचेबल्स अनटचेबल्स माना जाता था, उनके साथ में इसको सुधारा जा सके और यहाँ पर माइनॉरिटी ग्रुप्स और वुमेन जो है उनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन से लड़ा जा सके। टारगेटेड ग्रुप में आपके सो, सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस आ जाते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस आ जाते हैं, इसमें अफ्रीकन अमेरिकन आ जाते हैं, हिस्पैनिक्स आ जाते हैं जो कि आपके मैक्सिको वगैरह मैक्सिको वगैरह के रहते हैं, एशियन अमेरिकन वगैरह आ जाते हैं। ये सिस्टम भाई हमारा कोटा सिस्टम पे बेस्ड है। ये डीईआई यानी कि डाइवर्सिटी, इक्विटी और इंक्लूजन पे बेस्ड है। यहाँ पर अपर सीलिंग लगाई गई है रिजर्वेशन की 50% पे। सो, सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी जजमेंट में 50% से ज्यादा आप नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर कोई अपर लीगल लिमिट नहीं लगाई। अब अगर नेक्स्ट Current Affairs की बात करें तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा है, क्या कहा है इलाहाबाद हाई कोर्ट ने? ये कहा है कि भाई सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल यानी कि सीएटी के खिलाफ कोई भी ऑर्डर के अगेंस्ट जो अपील आपकी की जाती है, है ना, वो आपकी सुप्रीम कोर्ट के सामने की जाएगी, हाई कोर्ट के सामने नहीं की जाएगी, ठीक है। अब देखो अपील्स जो ट्रिब्यूनल्स के खिलाफ ऑर्डर्स के खिलाफ की जाती है, जैसे कि भाई हमारा केस आ जाता है, केस का नाम है टी सुधाकर Prasad versus government of Andhra Pradesh AP, तो 2001 का केस है। एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच थी सुप्रीम कोर्ट की, इन्होंने ये कहा कि कंटेम्प्ट जुरिस्डिक्शन जो है वो आपका एक्सक्लूसिवली एक्सेसाइबल एक्सरसाइजेबल है ट्रिब्यूनल के लिए, ठीक है, बाय द ट्रिब्यूनल ओनली। और ये भी कहा गया कि हाई कोर्ट जो है वो आपका यहाँ पर आ, अपना जो जुरिस्डिक्शन है वो यूज कर सकते हैं, आर्टिकल 226 के अंडर में अपीलेट जुरिस्डिक्शन वो यूज कर सकते हैं, जो कैट ने भाई कोई भी ऑर्डर इशू किया उसके अगेंस्ट में, लेकिन अभी ये जो है सिर्फ एससी के लिए ही रिजर्व रखा है, ठीक है। इससे पहले previously L Chandra Kumar versus Union of India का जो केस था 1997 का, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि अपीलेट जुरिस्डिक्शन जो हाई कोर्ट का है ट्रिब्यूनल्स के खिलाफ वो बरकरार रखा जा सकता है, ठीक है। ट्रिब्यूनल्स तो भाई हम सबको पता है क्वासी जुडिशियल बॉडीज आ जाती हैं इंडिया में। इनका ऑब्जेक्टिव होता है कि जुडिशरी पे से केस लोड को कम करना और टेक्निकल मैटर्स पे सब्जेक्ट सब्जेक्ट एक्सपर्टीज लाकर क्या करना भाई, केसेस वगैरह को सॉल्व करवा। फिर नेक्स्ट बात कर लेते हैं, Arunachal Pradesh was, is and will always be a part of India, external affairs minister. तो ये रिस्पॉन्स तब आया है जब चाइना ने आंध्र प्रदेश की कुछ तकरीबन 30 जगहों का नाम बदल दिया अपने खुद के मैप में और इसको नाम दिया है साउथ तिब्बत, ठीक है। इंडिया चाइना के बॉर्डर डिस्प्यूट्स एल ए सी के आसपास बहुत फ्रीक्वेंट हैं, जो कि दोनों नेशंस को डिवाइड कर दिया लाइन, लेकिन जो बॉर्डर बिटवीन इंडिया और चाइना है वो फॉर्मली डिमार्केटेड नहीं है, कोई म्यूचुअली एग्रीड एलएसी नहीं है ना। इंडिया एलएसी को तकरीबन 3488 किलोमीटर लंबी लाइन समझती है, जबकि चाइना उसको सिर्फ 2000 किलोमीटर की समझती है, एज यूजुअल जो चाइना की आदत है, ठीक है। अब भाई एलएसी हमारा तीन सेक्टर्स के अंदर आ जाता है। पहला सेक्टर आ जाता है वेस्टर्न सेक्टर, ठीक है, ये वेस्टर्न वाला सेक्टर आ जाता है, ये कि लद्दाख वाला पार्ट है। यहाँ पर इंडिया क्या करती है, यहाँ पर इंडिया जॉनसन लाइन जो है, जॉनसन एंड जॉनसन है, जॉनसन लाइन जो है 1865 की जो बनाई गई है उसको बॉर्डर मानती है, जबकि चाइना क्लेम करता है मैकडोनल्ड लाइन, जो कि आपकी ये भी मैकडोनल्ड्स वाला नहीं, मैकडोनल्ड लाइन जो है आपका 1899 का, वो उसको भाई ट्रू बॉर्डर मानता है, ठीक है। उसके बाद मिडिल सेक्टर आ जाता है भाई हमारा, ये हिमाचल प्रदेश वाला, ये आपका मिडिल सेक्टर है। अब मिडिल सेक्टर में हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड दोनों आ जाते हैं, ये भी लार्जली अनडिस्प्यूटेड एरिया है। और ईस्टर्न सेक्टर की अगर हम बात करें तो ईस्टर्न सेक्टर में अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम वाला एरिया आता है। चाइना क्लेम करता है कि आंध्र प्रदेश का जो स्टेट है वो तिब्बत ऑटोनोमस रीजन में लाएगा, ठीक है। इस रीजन की जो एलएसी है वो आपकी मैकमोहन लाइन वाली मानी जाती है, ठीक है, जो कि शिमला कन्वेंशन 1919-14 का किया गया था। ब्रिटिश इंडिया, चाइना और तिब्बत के बीच में ये लाइन आपकी बनाई गई थी। 1949 में जब कम्युनिस्ट चाइना में आए, उन्होंने चाइना में पावर को अपने हाथ में लिया, तो उन्होंने बहुत सारे वेरियस इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स अपने हाथ पीछे खींच लिए और कहा कि भाई ये हमारे लिए सही नहीं था, मतलब अपनी कन्वीनियंट के हिसाब से चीज़ें डिसाइड कर।
खैर आगे बात कर लेते हैं, India coal and lignite production hits all time high of over 1 billion tons for FY 2023 and 2024। तो यूनियन मिनिस्टर ऑफ कोल ने ये इन्फॉर्म किया है कि कोल और लिग्नाइट का प्रोडक्शन आपका पिछले 10 सालों में 70% बढ़ चुका है। क्यों? क्योंकि फेवरेबल गवर्नमेंट सपोर्ट की वजह से। इसकी सिग्निफिकेंस क्या होगी इस अचीवमेंट की? एनर्जी सिक्योरिटी है ना, और इंडिया के जो फॉरेक्स रिजर्व्स वगैरह हैं, है ना। देखो भाई, हमारा सिंपल सा टारगेट क्या था कि भाई कोल को रिप्लेस कर देना है, ठीक है, पावर जनरेशन के लिए 2025 या 2026 तक, ठीक है। तो करंट स्टेटस कोल सेक्टर की अगर हम बात करें तो इंडिया के पास फिफ्थ लार्जेस्ट जियोलॉजिकल रिजर्व्स आ जाते हैं कोल के, सेकंड लार्जेस्ट कंज्यूमर आ जाता है कोल का, भाई इंडिया खुद ही सेकंड लार्जेस्ट कंज्यूमर भी है कोल का, ठीक है। प्रोडक्शन की बात करें तो कोल इंडिया लिमिटेड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कोल की इंडिया में, 70% से ज्यादा जो कोल है वो ये लोग करते हैं। और इंडिया तकरीबन 217 मिलियन टन कोल को 2023 और 24 में आपका इंपोर्ट भी कर चुका है, बाहर से मंगा भी चुका है, जनवरी 2024 के हिसाब से बात करें तो, ठीक है। और नॉन जो आपका नॉन कोकिंग कोल होता है वो भाई सब में डोमिनेट करता है, तकरीबन 77% हमारा total import non coking coal को जाता है, ठीक है। फिर आगे बात करेंगे total asset monetisation programme of ministry of road transport and highways cross 1 lakh. तो M O R T H ministry of road transport and highways के जो एसेट्स हैं, है ना, उन्होंने अपने एसेट्स को मोनेटाइज कर लिया है 3 डिफरेंट मॉडल्स में। एक आता है टी ओ टी टॉट, यानी कि टोल ऑपरेट ट्रांसफर। इस सिलेक्टेड ऑपरेशन हाईवे के लिए जो राइट ऑफ कलेक्शन रहता है फीस का, ठीक है, आपका जो कंस्ट्रक्ट की गई है पब्लिक फंडिंग के द्वारा, वो किसी कंसेशनर को दे दिया जाता है, ठीक है। और फ्रंट पेमेंट जो लमसम वाला होता है वो आपका एनएचएआई को दे दिया जाता है। एनएचएआई टोटल भाई उसे क्या करती है, आपका लमसम का जो अमाउंट होता है वो ले लेती है, और फिर उसके बाद में भाई दूसरी बॉडी को हाथ में दे देती है कि भाई आप अब इसका टोल का कनेक्शन लीजिए। ऑपरेशनल और मेंटेनेंस ऑब्लिगेंट जो रहता है वो आपका कंसेशनरी यानी कि जिसको टेंडर दिया गया है उसके हाथ में ही रहता है, ठीक है। उसके बाद में दूसरा मॉडल आ जाता है, उसको कहा जाता है इनवाइट, इनविट या इनवाइट कह लीजिए आप इसको। इनविट्स आपके इन्वेस्टमेंट स्कीम्स होते हैं म्यूचुअल फंड्स की तरह, जो कि इन्वेस्टमेंट्स को इंडिविजुअल या इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर से अलाउ करते हैं, आप इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कीजिए। और फिर उसके बाद में आता है सिक्योरिटाइजेशन, ठीक है। सर्टेन टाइप के एसेट्स जो रहते हैं वो आपके पूल किए जाते हैं ताकि उनको इंटरेस्ट बेयरिंग सिक्योरिटीज के हिसाब से रिपैकेज किया जा सके। अब अगर हम एसेट मोनेटाइजेशन यानी कि एएम की बात करें तो भाई जो आइडिया एएम का है ये सबसे पहले आपकी एक कमेटी जिसको विजय केलकर ने लीड किया था 2012 में उन्होंने आइडिया दिया था। एएम सिंपल सी बात है, एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें गवर्नमेंट के लिए नए सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू का जनरेशन किया जाता है, इकोनॉमिक वैल्यू अनलॉक की जाती है अनयूटिलाइज या फिर अंडर यूटिलाइज पब्लिक एसेट्स की, उनको लिमिटेड पीरियड के लिए प्राइवेट सेक्टर एंटिटीज को आपका ट्रांसफर कर दिया जाता है। ये डिसइन्वेस्टमेंट टोटल नहीं होता। डिसइन्वेस्टमेंट में क्या होता है भाई, आपका टोटल को बेचा जाता है, ठीक है, इक्विटी बेची जाती है, तो इसको एसेट या फिर कैपिटल रिसाइकलिंग भी कहा जाता है। ये प्राइवेटाइजेशन से अलग होता है। एएम में ओनरशिप आपकी गवर्नमेंट या पब्लिक अथॉरिटी के पास ही रहती है, जबकि डिसइन्वेस्टमेंट में ऐसा नहीं होता। फिर Amid Gaza war the first batch of Indian construction workers leave for Israel. तो भाई इंडियन के वर्कर्स जो हैं उनको इसराइल भेजा जा रहा है। ये किया जा रहा है एनएसडीसी इंटरनेशनल के द्वारा। ये G to G government to government agreement है। एनएसडी यानी कि national skill development corporation international एक not for profit public limited company है, जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 49% स्टेक आ जाता है। कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को वार जोन कंट्रीज में भेजना एथिकल कंसर्न्स रेज करता है, खासकर आपका तब जब इंडिया ने ऐसी एडवाइजरी जारी की थी कि भाई इसराइल में जो इंडियंस हैं उनको सेफ जोन्स में मूव कर जाना चाहिए, ठीक है। अब एथिकल इश्यूज की बात करें तो भाई इसमें एक कंसेप्ट आ जाता है लाइफ वर्सेस लिविंग का। जनरली जो आपके एक्सट्रीमली बैकवर्ड सेक्शंस के लोग हैं वो ऐसी चीज़ों के लिए आपका वॉलंटियर करते हैं, है ना, जो इसराइल जा रहे हैं अपनी लाइफ को एक खतरे में डाल रहे हैं, क्यों? क्योंकि उनको हायर वेजेस मिलेंगी इसराइल के द्वारा एज कंपेयर टू जो उनको इंडिया में मिलेगा। एक्सप्लोइटेशन भी उनका हो सकता है। बहुत सारे सोशल एक्टिविस्ट ये क्लेम करते हैं कि भाई ऐसे वर्कर्स का जो आ, क्या बोलते हैं इसराइल के बाहर के हैं उनके साथ मिसट्रीटमेंट किया जाता है। हम सबको पता है कि भाई ऐसे सोशल वर्कर्स कौन कौन से हो सकते हैं, ठीक है, और बाकी बहुत सारी चीज़ें आती हैं वो इससे रिलेटेड आ जाती हैं। फिर उसके बाद बिम्स्टेक चार्टर से एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर है। लोअर हाउस जो भाई हमारे नेपाल की फेडरल पार्लियामेंट का है, उन्होंने charter of the Bay of Bengal, Bay of Bengal initiative of multi sectoral technical and economic cooperation यानी कि बिम्स्टेक, उसको इंडोर्स किया है, ठीक है। अब ये जो भाई चार्टर है ना, ये एक फाउंडेशनल डॉक्यूमेंट है जिसमें बिम्स्टेक ग्रुप की वो गोल्स, प्रिंसिपल्स और स्ट्रक्चर को आउटलाइन किया गया है। इसको बिम्स्टेक आपकी फिफ्थ बिम्स्टेक समिट जो मार्च 2022 में की गई थी उसी दौरान साइन किया गया, एडॉप्ट किया गया। चार्टर के अंदर प्रोविजंस आ जाते हैं कि भाई ये तभी फोर्स में आएगा जब इसको सारी मेंबर कंट्रीज के द्वारा इंडोर्स किया जाए, ठीक है। तो नेपाल के अलावा तकरीबन सारी कंट्रीज जो थी उन्होंने इसको इंडोर्स कर दिया था। बिम्स्टेक को 1997 में बनाया गया था रीजनल कोऑपरेशन को बढ़ाने के लिए, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी और सोशल प्रोग्रेस जैसी चीजों को ऊपर काम करने के।
फिर बात कर लेते हैं यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन EEU की। तो इंडिया और EEU जो है, EU ब्लॉक ऑफिशियल जो है, उन्होंने फॉर्मली नेगोशिएशन स्टार्ट कर दिए हैं फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के लिए, ठीक है। EEU की बात करें तो एक एम्बिशियस प्रोजेक्ट है for economic integration in the former Soviet Union. इनका सिंपल सा मतलब है कि जैसे यूरोपियन यूनियन के अंदर एक कॉमन मार्केट है, वैसे EEU की जो आपकी कंट्रीज है उनके अंदर भी कॉमन मार्केट बनाया जाए, ठीक है। तो भाई यहाँ पर आपका यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन की जो ट्रीटी है वो स्टैब्लिश की गई थी 2014 में इन एस्टेना। एस्टेना जो है आपका नूर सुल्तान के नाम से आजकल जाना जाता है। पाँच मेंबर्स कंट्रीज आ जाती है भाई यहाँ पर, अर्मेनिया, बेलारूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और रशिया, ये भाई पाँच कंट्रीज आ जाती है इसमें। EEU के अगर अंदर देखा जाए तो रशिया जो है वो इंडिया का टॉप ट्रेडिंग पार्टनर आ जाता है। इंडिया के साथ रशिया का बायलेटरल ट्रेड आपका तकरीबन four point nine, forty nine point nine four billion dollar का आ जाता है, जो कि 2023 में देखा। फिर हवाना सिंड्रोम की बात करेंगे, ये हमने ऑलरेडी बहुत बार डिस्कस कर चुका है, लेकिन फिर भी देखते हैं। Joint media investigation linked mysterious Havana syndrome जो है, सिम्टम जो है वो यूएस डिप्लोमेट्स के द्वारा एक्सपीरियंस किए गए इन द रिसेंट ईयर्स, ठीक है। पिछले कुछ सालों में यूएस के डिप्लोमेट्स ने आ, क्या बोलते हैं, इस तरह के कुछ सिंड्रोम वगैरह, सिम्टम्स वगैरह देखे गए हैं। इसका सिंपल सा मतलब आता है कि भाई कुछ आपकी मेंटल हेल्थ, ठीक है, मेंटल हेल्थ सिम्टम्स होते हैं जो कि यूएस इंटेलिजेंस और एम्बेसी ऑफिशियल्स अलग-अलग कंट्रीज में एक्सपीरियंस करते हैं। सबसे पहले ये सिम्टम्स जो हैं वो आपके हवाना यानी कि क्यूबा नाम की जो देश है उसके हवाना में 2016 में नोटिस किए गए थे। इसके अंदर बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, बाहर कोई शोर नहीं होता लेकिन फिर भी शोर सुनाई दे, नौशिया, वर्टिगो, बैलेंस इश्यूज, ये सब चीजें आ जाती हैं। फिर बात करते हैं central government health scheme CGHS की। तो ministry of health and family welfare MOHFW, इन्होंने मैंडेटरी किया है कि भाई CGHS बेनिफिशियरी आईडी जो है उसको आप आभा आईडी के साथ में जोड़ेंगे। आभा आईडी क्या है? आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट है ना। अप्रैल फर्स्ट से इसको जोड़ना मैंडेटरी हो जाएगा। इस मूव के जरिए आपका डिजिटल हेल्थ आइडेंटिफिकेशन जो CGHS के आपके बेनिफिशरीज हैं, ठीक है, और उनका जो डिजिटल हेल्थ रिकॉर्ड्स है उनको एक जगह स्टोर किया जाएगा। अब आभा की बात करें तो ये 14 डिजिट यूनिक हेल्थ आइडेंटिफायर नंबर होता है जो कि आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के अंडर में आ जाता है, ABDM के अंडर में आ जाता है, ठीक है। तो CGHS की मॉडल, मॉडल मिनिस्ट्री कौन सी है? वही ministry of health and family welfare MOHFW, ठीक है। 1954 में इसको स्टार्ट किया गया था कॉम्प्रिहेंसिव मेडिकल केयर प्रोवाइड कराने के लिए to central government employees and pensioners जो कि इस स्कीम के अंडर में एनरोल्ड रहते।
नेक्स्ट बात करेंगे शैलो फेक की, तो shallow fake video Donald Trump, ठीक है, उनका वायरल हुआ, ठीक है। इसके साथ साथ यूएस वाइस प्रेसिडेंट का भी जो शैलो फेक वीडियो है वो भी आपका आ, क्या बोलते हैं वायरल हो चुका है। शैलो फेक का मतलब होता है अल्टर्ड मीडिया, है ना, आपका क्या कर दिया था, मीडिया को चेंज कर दिया जाता है, पिक्चर्स, वीडियोस, वॉइस क्लिप्स वगैरह आपकी चेंज कर दी जाती है और आपका क्या किया जाता है कि भाई एआई टेक्नोलॉजी के हेल्प से किसी इंसान के चेहरे पे दूसरे इंसान का चेहरा लगा दिया जाता है या फिर आपकी फेक इमेजेस क्रिएट कर दी जाती हैं, वीडियोस क्रिएट कर दिए जाते हैं, ये सब आपका कहलाता है, ठीक है। इसको हम एक और नाम से जानते हैं, दैट इज चीट फेक, ठीक है। उसके बाद एक्सरसाइज गगन शक्ति की बात करेंगे तो आईएएफ इंडियन एयरफोर्स अपनी सबसे बड़ी एक्सरसाइज गगन शक्ति को पोखरन फायरिंग रेंज में कंडक्ट कर रही है, जैसलमेर के अंदर आ जाता है ये, ठीक है। सारे major fighter aircraft, modern helicopters air force के अपनी स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटीज यहाँ पर दिखाएं। फिर बात कर लेते हैं पैरादीप पोर्ट की, तो पैरादीप पोर्ट ने कांडला पोर्ट को सरपास कर दिया है। किन मामलों में भाई आगे निकल गया है ये ये भी देख लेते हैं। Highest cargo handling major port of the country 2023 and 2024 के लिए, ठीक है। ये भाई हमारा ईस्टर्न कोस्टल प्लेन्स पे यानी कि ईस्टर्न कोस्ट पे हमारा इंडिपेंडेंस के बाद में पैरादीप पोर्ट बनाया गया था। फर्स्ट मेजर पोर्ट आ जाता है ईसीपी पे। ये आपका महानदी और बे ऑफ बंगाल, यहीं पर महानदी रिवर जो है हमारी वो ड्रेन होती है और बे ऑफ बंगाल तो भाई यहाँ पर है, तो इन्हीं के कन्फ्लुएंस पे ये बना हुआ है। इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा सेटअप किए गए एक बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज के द्वारा एडमिनिस्टर किया जाता है। 2020 में यूनियन कैबिनेट ने deepening and optimization of inner harbour facilities including development of western dock को अप्रूव किया था ताकि जो वेसल्स का साइज है पैरादीप पोर्ट पे वो और ज्यादा बढ़ाया जा सके। इसके साथ साथ सेंटर ने पैरादीप पोर्ट के साथ साथ दीनदयाल पोर्ट, वीओ चिदम्बरार पोर्ट जिसको तूतीकोरिन पोर्ट बोलते हैं, इनको ग्रीन हाइड्रोजन पोर्ट्स के तौर पे डेवलप करने का फैसला भी लिया है। ग्रीन हाइड्रोजन हब्स इनको कहा जाए। फिर बात करते हैं रुक्मणी देवी अरुंदाले 1904-1986 की, तो रिसेंटली एक बुक आई Rukmini Devi Arundale art revivalist and institution builder, इसको पब्लिश किया गया। इनका जन्म तमिलनाडु में हुआ था, इंडियन क्लासिकल डांसर और इसके साथ साथ थियोसॉफिकल, ठीक है, थियोसॉफिकल मूवमेंट की ये एक इम्पोर्टेंट मेंबर भी रही हैं। इनको भरतनाट्यम के नए फॉर्म्स ऑफ डांस के तौर पे जाना जाता है, मतलब उसको एक तरीके से रेनेसा ऑफ भरतनाट्यम के तौर पे इनको जाना जाता है। इससे पहले भरतनाट्यम जो है वो देवदासियों के साथ एसोसिएटेड था, ठीक है, जो टेम्पल डांसर्स हुआ करती थे ना, देवदासियों के साथ एसोसिएटेड हुआ करता था और सोसाइटी उसको इतने अच्छे तरीके से नहीं देखती थी। ये कला क्षेत्र फाउंडेशन की फाउंडर भी रह चुकी हैं। ये एक डांस स्कूल है जो कि मद्रास चेन्नई में आता है, ठीक है, डांस सिखाने के लिए। और इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले किया था prevention of cruelty to animals act 1968 को पार्लियामेंट के द्वारा पास करवाने के लिए। इनको मतलब she was the first women nominated to Rajya Sabha in 1952। Padma Bhushan भी 1956 में इनको दिया गया था। संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप भी इनको 1967 में दी गई। आगे बात कर लेते हैं Taiwan rocked by earthquake of magnitude 7.4 जो कि 25 सालों में सबसे बड़ा अर्थक्वेक है, ठीक है। रिवर्स फॉल्टिंग जो है भाई आपकी वो हुई थी, कहां पर हुई थी? यूरेशिया और फिलीपीन सी प्लेट के पास में भाई आपका प्रोसेस हुआ था। इसकी वजह से भाई यहाँ पर आपका ये जो एरिया है ना, ये वाला, यहाँ पर क्या हुआ था आपका रिवर्स फॉल्टिंग का प्रोसेस हुआ था। रिवर्स फॉल्ट का मतलब होता है अर्थ की क्रस्ट के रॉक के दो सेक्शंस में स्प्लिट आना, ठीक है, जो कि आपके कंप्रेशनल फोर्सेस की वजह से होता है। तो ताइवान जो भाई हमारा है, ताइवान अर्थक्वेक्स का मतलब अर्थक्वेक प्रोन एरिया है, ठीक है। ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में लाई करता है भाई, इसी एरिया में लाई करता है, रिंग ऑफ फायर जिसको कहा जाता है, इसको सर्कम पैसिफिक बेल्ट भी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं Delhi high court has declared Haldiram as well known trademark. तो हाई कोर्ट ने हल्दीराम को ये जो इसका ये जो शेप है ना, रेड ओवल शेप है, इसके ऊपर ये हल्दीराम भी अलग फॉन्ट्स में लिखा गया है, इसको वेल नोन ट्रेडमार्क की कैटेगरी में डाला हुआ है in respect to food item. Food items की बात कर लें, रेस्टोरेंट्स की बात कर लें, ईटरीज की बात कर लें, और इसको उन्होंने डाला है टी एम ए 1999 के हिसाब से, ट्रेडमार्क्स एक्ट 1999। टीएमए क्या करता है, किसी भी वेल नोन ट्रेडमार्क को डिफाइन करता है कि भाई एक ऐसा मार्क होता है जो कि इस तरीके से बन गया है। क्यों? क्योंकि भाई आपको पब्लिक में किसी स्पेसिफिक बॉडी के द्वारा इसको यूज किया गया है, है ना, तो भाई इसीलिए इसका कनेक्शन साफ साफ हल्दीराम से दिखता है। अब कल को कोई इस तरह का बना ले और यहाँ पर कुछ और नाम लिख दे सेम फॉन्ट में, तो फिर कई बार लोग उसे भ्रमित भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इंडिया के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स यानी कि I P R, policy management, I P R M framework जो है वो आपके अलग अलग तरह के I P Rs वगैरह को कवर कर लेते हैं। जैसे कि भाई हमारा पेटेंट आ जाता है, पेटेंट कौन से लीगल प्रोविजन किसका है, ट्रेडमार्क का कौन सा है, डिजाइन, कॉपीराइट, जो जी आई टैग्स हो गए, ट्रेड सीक्रेट्स हो गए, सब्जेक्ट एरियाज कौन से हैं और उनके टर्म्स ऑफ प्रोटेक्शन कितने हैं, ये टेबल आप लोगों के लिए पढ़ना थोड़ा सा जरूरी है। उसके बाद बात करेंगे साउथ एशिया और India risk squandering demographic dividend by World Bank, ठीक है। तो भाई वर्ल्ड बैंक की एक बेसिकली रिपोर्ट टाइप की आई है, उस रिपोर्ट का नाम है jobs for resilience South Asia development update, ठीक है। साउथ एशिया रीजन में जिसमें इंडिया भी इंक्लूडेड किया गया है, उनको ये बोला गया है कि आप अपने डेमोग्राफिक डिविडेंड के फायदे जो है वो नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। इसके जो बेनिफिट आपको लेने थे वो आप नहीं ले पा रहे। डेमोग्राफिक डिविडेंड आपका जो है वो इंक्रीज हुआ है और वो जनरली इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ एसोसिएटेड होता है कि भाई इकोनॉमिक ग्रोथ पोटेंशियल जो है वो आपकी बढ़ जाती है डेमोग्राफिक डिविडेंड की वजह से, है ना। क्यों? क्योंकि वर्किंग एज पॉपुलेशन जो है 15 से लेकर 64 साल के बीच की वो नॉन वर्किंग एज से सबसे ज्यादा चल रही है इंडिया में, ठीक है। इंडिया इस विंडो को तकरीबन 37 ईयर्स तक एंजॉय करेगा। 2018 से लेके 2055 तक हमारी जो वर्किंग फोर्स पॉपुलेशन है वो सबसे ज्यादा रहेगी, तो भैया उस टाइम पे इकोनॉमिक ग्रोथ को अच्छे लेवल पे ले जा सकते हैं। लेकिन इश्यूज भाई डेमोग्राफिक डिविडेंड से रिलेटेड क्या आ रहा है, तो भाई सबसे पहले बात आ रही है जॉबलेस ग्रोथ, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट रेशियो जो आ जाता है, मतलब एम्प्लॉयमेंट यानी कि जो टोटल वर्किंग एज पॉपुलेशन का है आपका, है ना, वो देखा जाए तो भाई वो साउथ एशियन कंट्रीज में मात्र 59% आ जा रहा है, ठीक है, जो कि बाकी इमर्जिंग इकोनॉमी से कम है, उनका तकरीबन 70% आ रहा है। लो शेयर आ जाता है वुमेन का एम्प्लॉयमेंट में, वीक एम्प्लॉयमेंट ट्रेंड्स आ जाते हैं नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर्स में, और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट जो है वो आपका काफी ज्यादा कम हो चुका है, और ग्रोथ जनरली जो है वो आपकी पब्लिक इन्वेस्टमेंट यानी कि गवर्नमेंट के द्वारा हो जा रही है, है ना। तो भाई इसकी वजह से ग्लोबल ग्रोथ भी आपका कम होता जा रहा है। ये इकोनॉमिक वाले Current Affairs जिनको इकोनॉमिक्स की बेसिक अंडरस्टैंडिंग है ना, उनको थोड़ा अच्छे से समझ में आएंगे। आप लोगों से हार्दिक रिक्वेस्ट है कि इकोनॉमिक्स की जो सीरीज चल रही है उसको अच्छे से कवर कर लो, ठीक है, तो इकोनॉमिक्स के Current Affairs भी अच्छे से समझ में आएंगे, फिर CDS में भी ये क्वेश्चंस आपको हार्ड नहीं लगे। फिर आगे बात करते हैं आर्टिकल 293 यानी कि borrowing of state. Supreme court ने कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को आ, क्या बोलते हैं रेफर किया है। कुछ क्वेश्चंस आपके रेज किए गए एक पिटीशन में, ठीक है, इंटरप्रिटेशन ऑफ आर्टिकल 293 के रिगार्ड। आर्टिकल 293 भाई इसमें बोला गया है कि जो एग्जीक्यूटिव पावर होती है स्टेट्स की, वो पैसा मांग मतलब बोरोइंग ऑफ मनी से रिलेटेड जो एग्जीक्यूटिव पावर होती है आपकी, वो टेरिटरी ऑफ इंडिया तक ही सीमित रहती है upon security of consolidated fund of state. Consolidated fund of state को आप उधार पर रखिए, उसके बदले में आपको पैसा मिल सकता है। अब इसी का सेक्शन 2 ये भी बोलता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट इस चीज के लिए एम्पावर्ड है कि वो लोन दे सकती है, है ना, किसी भी स्टेट को, या फिर क्या कर सकती है, आपकी जो गारंटीज वगैरह होती है स्टेट लोन्स की, वो रखने के बाद उनको पैसा दे सकती है। और आर्टिकल 293 का सेक्शन 3 ये बोलता है कि स्टेट्स आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की कंसेंट के बिना किसी और बाहर कहीं से लोन्स या फिर गारंटीज वगैरह नहीं रख सकते, लोन्स वगैरह उधार नहीं ले सकते। नेक्स्ट बात करते हैं India delivered two state of the art Dornier 228 aircraft to Guyana. तो ये एक twin engine turboprop multi mission maritime patrol aircraft है, इसको हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने मैन्युफैक्चर किया है, ठीक है। इसको surveillance, gathering information, medical rescue, transporting goods के लिए यूज किया जा सकता है। मालदीव और श्रीलंका जैसी कंट्रीज को हमने ये एयरक्राफ्ट पहले से दे रखे हैं।
नेक्स्ट बात करते हैं पैरा क्रॉपिंग सिस्टम की। तो कंजर्वेशन एग्रीकल्चर प्रैक्टिस उड़ीसा में जो है, है ना, ये पिछले कुछ सालों से कम हो रही है। अब इसकी बात करें भाई ये होती क्या है, तो ये एक रिले मेथड होता है सोइंग का, जिसमें शॉर्ट ड्यूरेशन पल्सेस या ऑयल सीड्स वगैरह होती है, उनको आपका राइस के बीच में उगाया जाता है, ठीक है, उसके हार्वेस्ट से दो तकरीबन दो हफ्ते पहले, ठीक। इसमें आपका इंटरवेंशंस नहीं किए जाते हैं, tillage, weeding, irrigation, fertiliser applications वगैरह ये सब नहीं यूज किए जाते हैं। इसके बेनिफिट्स की बात कर ली जाए तो मैक्सिमाइज करता है लैंड यूज एफिशिएंसी को, फार्मर्स की इनकम को बढ़ाता है। एरियाज ऑफ प्रैक्टिस में Bihar, eastern UP, West Bengal, Chhattisgarh और उड़ीसा आ जाता है। उसके बाद बात करेंगे इंडियन ओशन जियोइड लो की। तो रिसर्चर के हिसाब से इंडियन ओशन में एक यूनिक फिनोमेना देखा जा रहा है जिसको कहा जा रहा है gravity hole. Gravity hole of किसका? इंडियन ओशन जियोइड लो का। यहाँ पर अर्थ का ग्रेविटेशनल पुल कमजोर है, सी लेवल आपका जो है तकरीबन 100 मीटर नीचे की तरफ डिप कर गया है। इसकी वजह से ग्रेविटेशनल या फिर जियोइड एनोमली का सिस्टम आपका क्रिएट होता है। ओशन के अंदर डिप्रेशन आ जाता है जो कि लोएस्ट पॉइंट माना जाता है एक जियोइड के अंदर। टेक्निकली आप सबको पता है कि अर्थ हमारा स्फीयर नहीं है बट एक जियोइड है, और इसका जो मिडिल वाला पार्ट है ये बल्ज्ड आउट है, है ना। फ्लैट पोल्स आपके फ्लैट एंड है, ये वाला पार्ट थोड़ा बाहर की तरफ निकला हुआ। Next, decline in campus placements at premier institutions in India. तो रीजंस जो डिक्लाइन के हैं उसमें global economic slowdown, lack of international firms coming to campuses वगैरह आ जा रहा है, ठीक है। आ, जो डिक्लाइन आपका प्लेसमेंट में देखा गया है, अनएम्प्लॉयमेंट में देखा गया है, वो फेब 2024 के हिसाब से देखा जाए, सी एम आई ई की डेटा के हिसाब से देखा जाए तो फेब 2024 में 8% था, जिसकी वजह से जॉबलेस ग्रोथ की कंसर्न्स इंडिया में उठने लगे हैं। जॉबलेस ग्रोथ एक ऐसा फिनोमेना होता है जहां पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज आपकी और जो जॉब क्रिएशन होता है वो बहुत स्लो रेट पर होता है, यानी कि इकोनॉमिक ग्रोथ के कंपैरिजन में बहुत स्लो रेट पे हो रहा हो, ठीक है। अब इसके साथ अब और भी बहुत सारे रीजंस आ जाते हैं जॉबलेस ग्रोथ। कौन कौन से रीजन आ जाते हैं भाई जॉबलेस ग्रोथ के? तो कैपिटल इक्विपमेंट और ऑटोमेशन में इन्वेस्टमेंट्स बढ़ रहा है। ऑटोमेशन जो है वो इंडिया और वर्ल्ड को अगर देखा जाए, वर्ल्ड सॉरी इंडिया की बात कर ली जाए तो 69% इंडिया की जॉब्स को खा सकता है, ऐसा वर्ल्ड बैंक का कहना है। सेक्टर इनएफिशिएंसीज की बात की जाए तो प्राइमरी सेक्टर में इंडिया का 50% से ज़्यादा वर्कफोर्स एम्प्लॉयड है, ठीक है, जबकि वो मात्र 20% जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है। लेबर मार्केट रिजिडिटी की तरफ देखा जाए तो जो आपके एम्प्लॉयर्स हैं वो ज़्यादा कैपिटल इंटेंसिव मोड्स की तरफ अपना फोकस कर रहे हैं rather than labour intensive ones. देखो डेवलपमेंट के साथ में ये आता ही आता है, डेवलपमेंट होता है, एआई जैसी चीज़ें आएंगी तो भाई नौकरियां कम होंगी और पुअर एम्प्लॉयबिलिटी आ जाती है, यानी कि सिर्फ 50% के आसपास कंट्री का यूथ जो है उसको एम्प्लॉयबल माना जाता है इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2023 के हिसाब से।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं India first home grown gene cell therapy launched by the president. ठीक है, इसको डेवलप किया गया है IIT Bombay, Tata memorial hospital, ठीक है, और इम्यूनो एक्ट के कोलेबोरेशन। ठीक है, इसमें इम्यून सेल्स को मॉडिफाइड किया जाता है, खासकर जो आपके टी सेल्स होते हैं, इनको पोटेंट कैंसर फाइटर्स के तौर पे कन्वर्ट किया जाता है, जिसको कार सी सेल्स के नाम से जाना जाता है। टी सेल्स स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं, यानी कि ये डब्ल्यू बी सी की कैटेगरी में आते हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स की कैटेगरी में आते हैं। इनका प्राइमरी फंक्शन होता है साइटोटॉक्सिक, ठीक है, यानी कि दूसरे सेल्स को खत्म करना। तो टी सेल्स को पेशेंट्स के ब्लड से लिया जाता है, उनको लैब में चेंज कर दिया जाता है, उसके अंदर एक जीन जो है उसका एडिशन किया जाता है मैन मेड रिसेप्टर के तौर पे, जिसको कार नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो कार्स आपके प्रोटीन्स होते हैं जो कि टी सेल्स को असिस्ट करते हैं, उनके सब उनको रिकॉग्नाइज करने में हेल्प करते हैं और स्पेसिफिक प्रोटीन जो कैंसर सेल्स में प्रेजेंट होता है उसके साथ अटैच हो जाते हैं और फिर उसके बाद कार सी सेल्स को वापस पेशेंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं Agni Prime the new generation ballistic missile flight tested successfully. इसको स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड एसएफसी के द्वारा इसका टेस्ट जो है कंडक्ट किया गया अलोंग विद डीआरडीओ। कहां से? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड्स। ठीक है, एसएफसी जो है भाई हमारी वो मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जिम्मेदार है कंट्री के जितने भी टैक्टिकल और स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वेपन स्टॉक पर आएगा उसके लिए। अब अगर हम अग्नि प्राइम की बात करें तो ये two stage canister solid propellant ballistic missile है। मैक्सिमम रेंज इसकी 1000 से लेके 2000 किलोमीटर तक आ जाती है। Nuclear capable advance variant Agni class of missile का ही कहलाया जाता है। ये बाकी की अग्नि सीरीज से काफी हल्की आ जाती है और इसको आई एन एस यानी कि इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम के द्वारा गाइड किया जाएगा। रिंग लेजर गायरोस्कोप पे ये बेस्ड है। ठीक है, नेक्स्ट जनरेशन की मिसाइल्स में सबसे पहली आ जाती है जो कि integrated guided missile development programme के अंडर में आती है। ठीक है, फिर आगे बात करेंगे Uttarakhand government to evaluate risk of glacial lake outburst floods यानी कि जी एल ओ एफ। तो उत्तराखंड गवर्नमेंट की, उत्तराखंड गवर्नमेंट जो स्टेट गवर्नमेंट है उन्होंने दो एक्सपर्ट्स की टीम्स का गठन किया है ताकि पांच पोटेंशियली हजार्डस ग्लेशियर लेक्स है जो इस रीजन में, उनके बारे में पता लगाया जा सके। जी एल ओ एफ क्या होता है भाई आपका, है ना? तो भाई ये एक टर्म होता है जिसमें सडन पानी का रिलीज होता है। किसी भी ग्लेशियर लेक के अंदर पानी भाई आपका भरा हुआ ना, जब वो सडन तरीके से बाहर निकलता है, है ना, तो फिर वो आपका लेक यहाँ से भी ओवरफ्लो हो सकता है, उसकी वॉल्स भी टूट सकती हैं। तो जब इस तरह का पानी ओवरफ्लो होता है ना, तो फिर वो आपका बहुत ज्यादा हैवॉक क्रिएट कर देता है। ठीक है, सिक्किम में जी एल ओ एफ का इवेंट अक्टूबर 2023 में हुआ था। साउथ जो वहाँ का लोनाक लेक है वो आपका बर्स्ट हुआ था, है ना। तो जीएलएफ्स को आपका पोटेंशियल क्लाइमेटोलॉजिकल डिजास्टर की कैटेगरी में रखा जाता है national disaster management plan 2019 of India के हिसाब से। जीएलओएफ वल्नरेबिलिटी की बात करें तो इंडिया के जो हिमालयन स्टेट्स हैं, जो यूनियन टेरिटरीज हैं, लाइक जे एंड के हो गया, लद्दाख हो गया, ठीक है, हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, सिक्किम वगैरह हो गए, ये सब इसके अंडर में आते हैं। और 2021 में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने 486 जो ग्लेशियल लेक्स उत्तराखंड में आते हैं उनमें से 13 को आपका ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड्स की कैटेगरी में रखा गया। नेक्स्ट खबर आते हैं national organ and tissue transplant organisation की तरफ से। तो सेंट्रल क्या कर रहा है भाई, सेंट्रल गवर्नमेंट एक नेशनल डिजिटल डेटाबेस तैयार करने की कोशिश कर रही है, कर ही लेगी मतलब, ठीक है। किस चीज़ का डेटाबेस होगा ये? ये डेटाबेस होगा ऑर्गन डोनर्स का फॉर स्मूथ ट्रांसप्लांट ट्रांसप्लांट्स, ठीक है। नोटो डेटा के हिसाब से इंडिया में 16,041 ऑर्गन ट्रांसप्लांट साल 2022 में देखे गए और वेटिंग लिस्ट जो है वो तकरीबन 5 लाख ऑर्गन फेलियर रेसिपिएंट्स की, ठीक है। आगे देखेंगे प्लांकटन क्रैश की तरफ, तो रेड कलर जो आपका पुडुचेरी के प्रोमिनेड बीच का जो है लास्ट साल जो देखा गया था वो प्लांकटन क्रैश के साथ देखा जा रहा है। एक एक्सपर्ट पैनल ने पैनल ने नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी को इसके बारे में बताया। अब इसमें होता है क्या है कि भाई एक हमारा फोटो प्लांकटन होता है, इसको कहा जाता है नॉक्टिलुका सिंटेलेंस, ठीक है। ये एक फोटो प्लांकटन होता है जो रेड कलर में कन्वर्ट हो जाता है तब लार्ज नंबर एक आपस में टकराते हैं या फिर जब लार्ज नंबर्स में आपका क्रैश देखा जाता है, जिसकी वजह से रेड कलर का पिगमेंट जो होता है वो उनके सेल से बाहर निकलता है। ये पिगमेंट फिर सी फ्लोर की रूट से चिपक जाता है, जो प्लांकटन होता है उनकी रूट से चिपक जाता है, सी फ्लोर पे पहुंच जाता है, जिसकी वजह से एक बायोफिल्म लाइक लेयर जनरेट हो जाती है, जिससे आपकी जो लहरें होती है वो लाल कलर की दिखती है, ठीक है। प्लांकटन क्रैश तब होता है जब लैक ऑफ न्यूट्रिएंट्स या फिर लैक ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है इनकी प्रोडक्शन साइकिल में। प्लांकटन जो है वो इसके बाद में खत्म भी हो सकते हैं। मल्चिंग की बात करेंगे आ, तो फिर देखो भाई आ, फे विलेज आ जाता है लद्दाख, ठीक है, फे नाम का गांव है, वहां पर फार्मर्स मल्चिंग का यूज करते हैं ऑर्गेनिक वाटरमेलन को उगाने के लिए, ठीक है। ये लद्दाख में सिग्निफिकेंट है क्योंकि भाई ये कोल्ड डेजर्ट है और वाटरमेलन आपका ट्रॉपिकल क्लाइमेट या फिर हॉट क्लाइमेट वाला प्लांट है। तो इस प्रोसेस के जरिए आपकी जो टॉप सॉइल है उसको प्लांट मटेरियल के द्वारा ढक दिया जाता है, leaves, grass, twig, crop residue, straw वगैरह ये सब ढक दिया जाता है उसके ऊपर, ठीक है। और फिर उसके बाद एक आपका एक ऐसा सॉइल स्ट्रक्चर तैयार किया जाता है जिसमें बहुत ज्यादा पोर्स होते हैं, जिसमें रेन वाटर इजीली फिल्ट्रेट कर जाता है, इन्फिल्ट्रेट कर जाता है, जिससे सरफेस रन ऑफ आपका कम हो जाता है, ठीक है। इसके जरिए सॉइल इरोजन रोका जाता है, और उसके साथ साथ ऑर्गेनिक मैटर सॉइल में इंक्रीज किया जाता है। अलग अलग तरह की भाई आपकी टेक्निक्स आ जाती हैं, surface mulching, strip mulching, whole field, living mulch और इनरो मल्चिंग। फिर उसके बाद हाइड्रोपोनिक्स की बात कर लेते हैं। तो हाइड्रोपोनिक्स जो है आ, इंडिया के सस्टेनेबल फूड सेक्टर में एक इम्पोर्टेंट फैक्टर के तौर पे उभरकर सामने आया है, ठीक है। ये हमारी जो रहती है ये सॉइल लेस फार्मिंग होती है, इसमें आपको मिट्टी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। यहाँ पर प्लांट्स को एक वाटर बेस्ड न्यूट्रिएंट्स के तौर पे उगाया जाता है, ठीक है। इसमें एग्रीगेट सबस्ट्रेट जोड़े जाते हैं, ग्रोइंग मीडिया जैसे कि आपका आ जाता है वर्मी क्यूलाइट, ठीक है, कोकोनट कॉयर, पेरलाइट वगैरह, इन सबको यहाँ जमाया जाता है और इसके जरिए आपका पानी भी बचाया जाता है, क्योंकि पानी एक स्टेज से दूसरे स्टेज से तीसरे स्टेज पे पहुंच जाता है, ठीक है। फिर बात कर लेंगे कोऑर्डिनेटेड लूनर टाइम यानी कि एलटीसी की। तो नासा जो है वो कोऑर्डिनेटेड लूनर टाइम क्रिएट करने जा रहा है for the moon and other celestial bodies, ठीक है। इसका सीधा सा मतलब है कि एक consistent time keeping benchmark lunar missions के लिए और स्पेस एक्टिविटीज के लिए हम लोग बनाएंगे, ठीक है। एक अर्थ बेस्ड क्लॉक जो होगी वो आ, क्या बोलते हैं उसके अंदर ना तकरीबन 58.7 माइक्रो सेकेंड्स पर अर्थ डे के हिसाब से आपके कम किए जाएंगे टाइम डायलेशन के हिसाब से। टाइम डायलेशन की थ्योरी तो आपको पता ही है, है ना। टाइम जो है भाई आपका वो मून पे थोड़ा ज़्यादा तेजी से चलता है एज रिस्पेक्ट टू अर्थ, ठीक है। 58.7 माइक्रो सेकेंड मून पर थोड़ा ज़्यादा तेजी से चलता है, क्योंकि मून का ग्रेविटेशन पुल है थोड़ा सा कमजोर, तो जितनी ज़्यादा कम ग्रेविटी कमजोर होगी उतना ज़्यादा ही तेजी से टाइम वहां पर मूव करे, ठीक है। टाइम डायलेशन आपने वो मूवी थी ना एक, क्या नाम था उसका, इंटरस्टेलर में देखा ही होगा। फिर बात करते हैं कुमिट्टीपत्ती रॉक पेंटिंग्स की तरफ। तो कुछ शरारती असामाजिक तत्वों ने इन रॉक आर्ट पेंटिंग्स को कुमितिपत्ती तमिलनाडु में डैमेज कर दिया। ये तकरीबन 3000 साल, ठीक है, आर्टिस्ट ने पिगमेंट को यूज किया था नेचुरल गम के साथ में इन फिगर्स को पेंट करने के लिए। इसमें आपको एलिफेंट भी दिखते हैं, आ, थेर यानी कि आपको एक रथ भी दिखता है, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पर अर्ली ड्वेलर्स किस तरीके से रहते थे उसके बारे में भी बताया गया है। ज़्यादातर रॉक पेंटिंग साइट्स तमिलनाडु में जो है वो रॉक शेल्टर्स में पाई गई है। कुमितिपत्ती वाली जो है वो एक केव के अंदर में ड्रॉ की गई। फिर उसके बाद आते हैं UNHRC adopted first resolution of its kind for intersex right, ठीक है। तो फिफ्टी फिफ्थ सेशन आपका चल रहा था United Nations Human Right Council का, और यहाँ पे इस रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया गया, ठीक है। आ, के खिलाफ इनको लड़ने का, डिस्क्रिमिनेशन, वायलेंस, हार्मफुल प्रैक्टिसेस उन लोगों के खिलाफ जिनके अंदर वेरिएशंस आते हैं सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स में, है ना, और उनके रूट कॉजेस को भी देखा जाएगा जो आपके इंटरसेक्स पीपल जो हैं उनके लिए, ठीक। तो इसके साथ और भी बहुत सारे इश्यूज आ जाते हैं, ये रेजोल्यूशन भाई यहाँ पर एक्सेप्ट किया गया है, इतना समझ लो। उसके बाद बात करते हैं Indian meteorological department IMD issues heat wave alert. तो भाई हर साल की तरह आईएमडी ने प्रिडिक्ट इस बार भी किया कि नॉर्मल से भी ज्यादा जो आपकी हीट वेव है वो आपकी बहुत दिन चलेगी over most parts of the India, of the southern peninsula, central India, east India and plains of north west India. ये आपका चलेगा अप्रैल से लेके जून तक, जो कि बिल्कुल सही साबित हुआ। बहुत तगड़ी गर्मी पड़ी थी इस बार। हीट वेव आपकी एयर टेम्परेचर की वो कंडीशन होती है जो कि ह्यूमन बॉडी के लिए फैटल हो जाती है अगर वो उसे एक्सपोज होते हैं तो। आईएमए हीट वेव को डिक्लेयर करता है कि भाई ये आ, मतलब आपका टेम्परेचर जो है ना जो 40 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा पहुंच जाता है प्लेन्स में, है ना, मैदानी इलाकों में, कोस्टल एरियाज में 30 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा, नहीं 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 कोस्टल में 37 से ज़्यादा और 30 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हिल्स में, तो भाई उसको आपका हीट वेव की कैटेगरी में रख दिया जाता है, ठीक है। अच्छा, इसके साथ में और भी इंफॉर्मेशन है, लाइक क्या बोलते हैं, फेवरेबल कंडीशंस इसकी कौन कौन सी डेवलप होती हैं, है ना, ये, ये सारी फेवरेबल कंडीशंस और कुछ की इनिशिएटिव्स हैं वो आप लोग पीडीएफ में डायरेक्ट जाके पढ़ लें, ठीक है। फिर आगे बात कर लेते हैं India is highest field dope test world anti doping agency वाडा टेस्ट के हिसाब से ये इंफॉर्मेशन आई है, ठीक है। वाडा की रिपोर्ट के हिसाब से इंडिया में highest percentage field dope test पाए गए हैं, 2000 से ज्यादा आपके टेस्ट, ठीक है। डोपिंग का सीधा सा मतलब होता है ऐसे सब्सटेंस को यूज करना, प्रतिबंधित सब्सटेंस को यूज करना जो कि किसी की बॉडी में जाकर उस एथलीट की परफॉर्मेंस को बढ़ा देते हैं। अब डोपिंग के बहुत सारे रीजंस होते हैं, पब्लिसिटी चाहिए होती है किसी को, रिकवरी करना होता है इंजरी से बहुत जल्दी, ठीक है। आ, इसके साथ साथ आ, वही कि भाई जीतना है मुझे तो सबसे पहले ही जीतना है, lack of knowledge about chemicals भी इसमें एक फैक्टर आ जाता है। तो कई बार ये लोग ब्लड और ब्लड कंपोनेंट्स को मैनिपुलेट करने की कोशिश करते हैं, केमिकल और फिजिकल मैनिपुलेशन भी किए जाते हैं, जीन डोपिंग जैसी चीजें भी की जाती, ठीक है। ये फेयर प्रैक्टिसेस के अंडर में नहीं आता, स्पोर्ट्स के एथिक्स के अंडर में नहीं आता है, इसीलिए इनको एंटी डोपिंग एजेंसीज आपकी बनाई गई हैं, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी बनाई गई है, ठीक है। इंडिया में नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी बनाई गई है, इनका काम होता है डोप ऑफेंडर्स को पकड़ना। इसके साथ साथ नेक्स्ट आते हैं Mumbai set to witness first installation of 210 artificial reefs. Artificial reefs आपकी वर्ली कोलीवाड़ा यानी कि अरेबियन सी में आ, इस तरह से लगाई जाएंगी, ठीक है। आर्टिफिशियल रीफ्स की बात करें तो ये जनरली आपकी इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी इंटरवेंशंस होते हैं जिनको यूज किया जाता है नेचुरल हैबिटेट्स को रिहेबिलिटेट करने के लिए या इम्प्रूव करने के लिए, यानी कि इनको सी बेड के पास रखा जाता है फिक्स साइंटिफिक डिजाइन के साथ में, और ये सेल्फ सस्टेनिंग प्रोडक्शन फंक्शन के तौर पे काम करती है। नेचुरल जो रीफ्स होती हैं उनकी तरह इनका बिहेवियर होता है, उसी तरह एक्ट करती है।
नेचुरल रीफ आपकी एक रिज रहती है किसी मटेरियल की जो सरफेस के पास में पाया जाता है, ओशन के सरफेस के पास में पाया जाता है, जो कि रॉक्स का बना होता है या फिर स्मॉल एनिमल्स जैसे कि कोरल्स वगैरह होते हैं, उनके डेड होने के बाद उससे बना रहता है। तो इसमें rock, cinder blocks, wood, old tyres, limestone, steel, concrete वगैरह ये सब कुछ यूज किया जाता है। फिर आगे बात करते हैं chief of defence staff general highlighted the need to adapt to the changing character of war. तो भाई उन्होंने सिंपल सी बात कही है कि भाई वॉर का कैरेक्टर चेंज हो रहा है। ट्रेडिशनली वॉरफेयर जो था वो आपका डायरेक्ट काइनेटिक मिलिट्री एंगेजमेंट से होता था, आमने सामने लड़ाई से होता था, लेकिन ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जो है अब यहाँ पर भाई हमारा फिफ्थ जनरेशन वॉर जो है वो स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, फाइव जी डब्ल्यू आपका non kinetic forms of warfare के द्वारा कंडक्ट किया जाता है, जैसे कि साइबर वॉरफेयर हो गया, साइकोलॉजिकल ऑपरेशंस हो गए, हाइब्रिड वॉरफेयर हो गया, बाकी और भी बहुत सारे इमर्जिंग चैलेंजेस इसके रिस्पेक्ट में आ जाते हैं। आगे बात करेंगे United Nations Economic and Social Commission for Asia and the Pacific UNESCAP। तो भाई Economic and Social Survey of the Asia and the Pacific 2024 को रिलीज किया गया यूएनईएससीएपी के द्वारा। ये सर्वे एनुअली 1947 से पब्लिश किया जाता रहा है, जो कि इनका एक फ्लैगशिप पब्लिकेशन है। ठीक है, आ, इनका हेडक्वार्टर आ जाता है बैंकॉक यानी कि थाईलैंड में। 1947 में इसको ECAFE Economic Commission for Asia and Far East के तौर पर डेवलप किया गया था। 1976 में इसको Economic and Social Commission for Asia and Pacific नाम दे दिया गया। आगे बात करेंगे एसएटी की सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल की। तो फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है उन्होंने एक नया प्रिसाइडिंग ऑफिसर एसएटी का चूज कर लिया है, justice P S Dinesh Kumar. SAT एक स्टेचुटरी बॉडी रहती है जिसको सेबी एक्ट 1992 के अंडर में बनाया गया है। ठीक है, इनका काम होता है सेबी के खिलाफ जो ऑर्डर्स पास किए गए हैं उनकी अपील्स को देखना, सॉरी सेबी के द्वारा जो ऑर्डर्स पास किए गए हैं उनकी अपील्स को देखना, सुनना। ठीक है, प्रोविजन फंड जो पीएफ फंड से रिलेटेड चीजें हैं, रेगुलेटरी और डेवलपमेंट अथॉरिटी से रिलेटेड चीजें हैं, इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी से चीजें हैं, इन सबको देखना। इनकी बेंच आ जाती है मुंबई। फिर बात करते हैं फनीगिरी तेलंगाना की। तो department of archaeology and museums उन्होंने एक कॉइन का होर्ड ढूंढ निकाला है फनीगिरी में। सूर्यापेट डिस्ट्रिक्ट आती है तेलंगाना की और ये बिलोंग करता है इक्ष्वाकु पीरियड। ठीक है, फनीगिरी का मतलब होता है स्नेक होर्ड, सिंपल इसका मतलब देखा जाए तो हिलॉक यानी कि एक ऐसा छोटा छोटा सा माउंट, एक छोटा सा टीला जो कि सांपों को बिलोंग करता है। बुद्धिस्ट साइट है, से 110 किलोमीटर दूर लोकेटेड है। यहाँ पे बहुत सारे एक्सकेवेशंस भी किए जा चुके हैं। यहाँ पे महास्तूप, चैत्य गृह, विहार और बोधिसत्व की लाइफ टेक्स्ट को जो है वो भी मिली है। इसके साथ साथ ब्राह्मी लेवल इंस्क्रिप्शन सातवाहन के और इक्ष्वाकु टाइम्स के मिले हैं, जो कि सेकंड से लेकर थर्ड सेंचुरी एडी को बिलोंग करते हैं।
इसके बाद देखेंगे प्रोजेक्ट आकाश तीर की तरफ, तो रिपोर्ट्स के हिसाब से इंडियन आर्मी ने automated air defence control and reporting system, जिसको प्रोजेक्ट आकाश तीर कहा जा रहा है, उसको उसका इंडक्शन स्टार्ट कर दिया है ताकि अपनी एयर डिफेंस कैपेबिलिटीज को बॉल्स्टर किया जा सके। ठीक है, इंडिजिनियसली डेवलप किया गया है, state of the art capability है। ये लो लेवल एयर स्पेस की मॉनिटरिंग करेगा, बैटल एरियाज में इंडियन आर्मी के द्वारा किया जाएगा। Effectively ground based air defence weapon system के तौर पे इसको काउंट किया जा रहा है, यानी कि एयर डिफेंस यूनिट जो इंडियन आर्मी की है ये उनको एम्पावर करेगा। इसको भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा डेवलप किया गया। फिर बात करेंगे इरेज क्रॉसिंग की, तो इसराइल ने इरेज क्रॉसिंग जो है उसकी रीओपनिंग को अप्रूव कर दिया था ताकि ह्यूमैनिटेरियन एड गाजा में पहुंचाई जा सके। ठीक है, ऑल्सो इसके साथ साथ उन्होंने एशडोड जो भाई आपका पोर्ट है, ठीक है, ये वाला पोर्ट है जो आपका एशडोड पोर्ट है, इसको भी मदद के लिए खोल दिया है। एरेज क्रॉसिंग की बात करें तो इसको एक और नाम से जाना जाता है, that is called as Beit Hanoun. ठीक है, ये बॉर्डर क्रॉसिंग है जो इसराइल और नदर्न गाजा स्ट्रिप के बीच में आ जाती है। ये एकमात्र ऐसी बॉर्डर क्रॉसिंग है जिसके द्वारा गाजा के जो लोग हैं वो ऑक्यूपाइड वेस्ट बैंक वाला जो इलाका है वहां पर जा सकते हैं इजिप्ट या फिर जॉर्डन के थ्रू। ठीक है, ये राफा क्रॉसिंग हो गई यहाँ पर। इसके साथ साथ बाकी की क्रॉसिंग्स में ये आपकी राफा क्रॉसिंग है जो इजिप्ट और गाजा के बीच में है। करेम अबू सलेम यानी कि केरम शलोम क्रैशिंग क्रॉसिंग है, वो भी भाई यहाँ पर आ जाती है। उसके बाद बात करते हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट एसएमपी की, तो इस पोर्ट ने 66.4 मिलियन टन का कार्गो हैंडल किया है साल 2023 और 2024 में। इसको पहले कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट के नाम से जाना जाता था। ओल्डेस्ट ऑपरेटिंग पोर्ट आ जाता है इंडिया में, 1817 से फंक्शन कर रहा है। ये मेजर पोर्ट ट्रस्ट एक्ट 1963 के अंडर में आ जाता है। मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट शिपिंग और वाटरवेज कंसर्न मिनिस्ट्री आ जाती है। इसके दो टॉप डॉक कॉम्प्लेक्सेस आ जाते हैं, एक आ जाता है केडीएस यानी कि कोलकाता डॉक सिस्टम और दूसरा आता है एचडीसी यानी कि हल्दिया डॉक कॉम्प्लेक्स। ठीक है, ये देश का एकमात्र रिवराइन मेजर पोर्ट आ जाता है। फिर हम बात करेंगे गल्फ ऑफ खंबट की, तो इंडियन कोस्ट गार्ड आईसीजी उन्होंने एक फिशिंग बोट को यहाँ से एवैक्यूएट किया है, उनके क्रू को एवैक्यूएट किया है गल्फ ऑफ खंबट से। ठीक है, गल्फ ऑफ खंबट को गल्फ ऑफ कैम्बे नाम से भी जाना जाता है। बाकी तो इसके बारे में डिटेल आपको पता ही है यहाँ पर कि ये tunnel sorry funnel shape indentation आ जाता है अरेबियन सी का। यहाँ पर आपका सौराष्ट्र पेनिनसुला आ जाता है, मेनलैंड आ जाता है गुजरात का, नर्मदा, तापी, माही, साबरमती रिवर्स यहाँ पर आके ड्रेन करती हैं, अपने साथ बहुत सारा सेडिमेंट भी लेके आती हैं। यहाँ पर लोथाल का जो फेमस हड़प्पन टाउन है वो गल्फ ऑफ खंबट के हेड पर ही सिचुएटेड।
फिर उसके बाद में आ जाते हैं सेकंड लास्ट खबर पे, पर्पल जेलीफिश। तो रिसेंटली वेनोनमस यानी कि जहरीली पर्पल जेलीफिश का जो ब्लूम है वो आपका विशाखापट्टनम कोस्ट के पास ऑब्जर्व किया गया, ठीक है। टेम्परेचर वेरिएशन जब सी वाटर में आते हैं तो उसकी वो एक इंड्यूसिंग फैक्टर के तौर पे काउंट किया जाता है, जिसकी वजह से जेलीफिश ब्लूम्स अपीयर होते हैं। सबसे लास्ट में बात करेंगे लक्ष्मण नायक की। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने फ्रीडम फाइटर लक्ष्मण नायक के कंट्रीब्यूशन को हाईलाइट किया है। ये एक फ्रीडम फाइटर थे जो कि भूमिया कम्युनिटी उड़ीसा को बिलोंग करते थे। आ, इनको गांधी ऑफ मलकानगिरी रीजन के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि वो गांधीयन प्रिंसिपल्स को फॉलो करते थे, truth, non violence and peaceful cooperation. Individual satyagraha में 1940 में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। क्विट इंडिया मूवमेंट में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। इसके साथ साथ स्वराज का जो प्रिंसिपल था उसको भी इन्होंने काफी ज्यादा मजबूत किया था, ठीक है। तो अप्रैल के फर्स्ट वीक तकरीबन 70 Current Affairs थे। PDF में जाएंगे तो कुछ कुछ एडिशनल डिटेल भी आपको मिल जाएगी जो यहाँ पर मैं कई बार पूरी तरीके से एक्सप्लेन नहीं करता हूँ क्योंकि वो फिर थोड़ा सा ज़्यादा टेडियस हो जाएगा और वो इन्फॉर्मेशन हमारी बहुत नॉर्मल सी होती है तो उसमें एक्सप्लेन करने वाला कुछ नहीं होता, ठीक है। तो 3 और हफ्तों के हमारे Current Affairs आएंगे अप्रैल के, वो भी आपके अभी मैं दो चार दिन के अंदर ही धीरे धीरे करके उनके वीडियोस अपलोड कर दूंगा। ये सारे पीडीएफ्स आपको ऑलरेडी CDS ड्राइव पर मिल जाएंगे, वहां पर मैंने इनको अपलोड कर रखा है, अच्छे से पढ़ लो मित्रों, बहुत टाइम आएंगे। इसके साथ साथ आपको बता दूं CAPFAC 2025 का पेपर 1 और पेपर 2 के लिए नया बैच जो है वो लॉन्च किया जाएगा। 2-4 दिन में उसकी इंफॉर्मेशन आ जाएगी। तकरीबन 5 महीने का बैच होगा। बाकी सारी डिटेल्स मैं ऑलरेडी Instagram पे, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे सब जगह डाल दूंगा। तो जो भी भाई कंसर्न है, जो भी इसको ज्वाइन करना चाहते हैं, आप लोग 8839961158 पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। Jai Hind टू यू ऑल।